राह संघर्ष की जो चलता है वही संसार को बदलता है। जिसने रातों से है जंग जीती, सुबह सूर्य बनकर वही चमकता है। हेलो बच्चों, मैं सागर मिश्रा आपका xpclasses में स्वागत करता हूं। ये बच्चों जो लाइन बोली है मैंने, ये आप लोगों के लिए स्पेशली लिखी गई है। ये आज का मोटिवेशन है, कोड है, ठीक है। तो इसमें देखिए क्या है कि राह संघर्ष की जो चलता है वही संसार को बदलता है, जिसने रातों से है जंग जीती, सुबह सूर्य बनकर वही चमकता है। तो बच्चों उठ जाइए और अपनी नींद चैन सब खो दीजिए, क्योंकि आपको क्या है, सूर्य बनना है, ठीक है। तो सूर्य बनने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें रातों से जंग जीतनी पड़ेगी, मतलब रात में जग जग जगना पड़ेगा हमें, ठीक है, पढ़ना पड़ेगा, हमें खूब मेहनत करनी पड़ेगी। तो इसी मोटिवेशन के साथ आज हम शुरू करेंगे क्लास ट्वेल्थ की Chemistry का चैप्टर नंबर टू की एक्सरसाइज, ठीक है। तो आप लोग रेडी हैं तो कॉपी पेन लेके तैयार हो जाइए मेरे साथ, और हम लोग आज पूरी एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है। आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं आज की एक्सरसाइज, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन है जो बच्चों, पहला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि विलयन को परिभाषित कीजिए, ठीक है, और ये कितने प्रकार की विभिन्न विलयन संभव हैं, ठीक है। तो ये सब आपको पढ़ा दिया गया है, ठीक है। तो मैं शॉर्ट में बता देता हूँ। विलयन क्या होता है, दो या दो से अधिक समांग मिश्रण से बना हुआ जो आपका मिश्रण होता है उसे क्या बोलते हैं, विलयन कहते हैं। विलयन में क्या दो पार्ट होते हैं, विलेय और विलायक, है ना। और विलयन कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से, गैसीय विलयन, द्रव्य द्रवीय विलयन और ठोस विलयन, ठीक है। और अपन ने बहुत अच्छे से पढ़ लिया, ठीक है, तो ये समझ में आ गया। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन देखिए, एक ऐसे ठोस विलयन का उदाहरण दीजिए जिसमें विलेय कोई गैस होता है, ठीक है, कोई गैस है। तो एक ऐसा एग्जाम्पल है, कौन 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 सा है बच्चों, जब आप इसको पैलेडियम में हाइड्रोजन गैस, देखो ये इसका जो आंसर होगा क्वेश्चन नंबर दो का, वो क्या है, पैलेडियन, पैलेडियम ये विलायक का काम करता है, ठीक है। और इसमें जो हाइड्रोजन गैस होगी और जो आपका हाइड्रोजन होता है, ये गैस है वैसे, तो यहाँ पे हाइड्रोजन किस पे क्या काम कर रही है, विलय का, ठीक है। जबकि देखो गैस है, जबकि यहाँ पे विलय क्या होता है, ठोस पदार्थ होता है, ठीक है। तो यहाँ हाइड्रोजन क्या है, विलय है, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि ऐसे ठोस विलयन का उदाहरण दीजिए जिसमें विलय कोई गैस है। तो इसमें देखो विलय क्या है, गैस। तो ये ये आपका उदाहरण हो गया, पैलेडियम और हाइड्रोजन को जब मिलाते हैं तो हाइड्रोजन क्या काम करता है, विलय का, ठीक है। तो वही पूछ रहा है। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन देखिए, निम्न पदों को परिभाषित कीजिए। मोल अंश, मोल अंश क्या होता है बच्चों, किसी भी पदार्थ का मोल अंश क्या होता है बच्चों, जो मोल अंश होगा वो क्या होगा, मान लो जिस किसी पदार्थ का निकाल रहे हो तो उसका मोल और डिवाइड बाई टोटल मोल, यही होता है। उसके बाद देखो दूसरा है मोललता। मोललता क्या होती है आपका, मोललता क्या होती है, मोल, ठीक है, डिवाइड बाई विलायक का द्रव्यमान किलोग्राम में, ठीक है। उसके बाद मोलरता क्या होती है, मोलरता क्या होती है, विलय के मोल डिवाइड बाई जो आपका मोलरता होगी, विलय के मोल डिवाइड बाई विलयन का आयतन लीटर में, ठीक है। इसके बाद द्रव्यमान प्रतिशत, द्रव्यमान प्रतिशत क्या होता है, जब किसी का द्रव्यमान प्रतिशत निकालते हैं तो आप क्या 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 करते हो, उसको द्रव्यमान जो उसका एक्चुअल में जो वेट होता है और डिवाइड बाई मॉलिक्यूलर वेट गुणे सौ, ये होता है, ठीक है। तो इस तरह आपको ये करना है, ठीक है, ठीक है। तो ये आपका हो गया द्रव्यमान प्रतिशत। क्या बताया मैंने, द्रव्यमान प्रतिशत होता है बच्चों जो आपका विलय का द्रव्यमान डिवाइड बाय विलयन का द्रव्यमान गुणे सौ, ये ठीक है, ये कराया था। इसके बाद बच्चों चौथा को नंबर क्वेश्चन देखिए, प्रयोगशाला कार्य के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला सांद्र नाइट्रिक अम्ल द्रव्यमान की दृष्टि से नाइट्रिक अम्ल का अड़सठ परसेंट जलीय विलयन है। यदि इस विलयन का घनत्व तो इतना हो तो अम्ल के इस नमूने की मोलरता ज्ञात करना है। देखिए क्वेश्चन में ध्यान दीजिए बच्चों, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक नाइट्रिक अम्ल द्रव्यमान की दृष्टि से नाइट्रिक अम्ल का अड़सठ परसेंट जलीय विलयन है, ठीक है। तो इसका मतलब अड़सठ परसेंट नाइट्रिक अम्ल का अर्थ है कि एच एन ओ थ्री का द्रव्यमान कितना दिया है, अड़सठ। तो यहाँ पे हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर का सॉल्यूशन। इसमें दिया है अड़सठ अड़सठ परसेंट विलयन है जो आपका, वो कह रहा है जलीय विलयन है नाइट्रिक अम्ल का, ठीक है। तो इसका मतलब किसके अनुसार है ये, द्रव्यमान के अनुसार। तो यहाँ पे द्रव्यमान कितना दिया है एच एन ओ थ्री का, एच एन ओ थ्री का द्रव्यमान कितना हो जाएगा बच्चों, अड़सठ ग्राम, ठीक है। और इसमें कह रहा है बच्चों, देखो अड़सठ ग्राम दिया है, उसके बाद ये बताओ यदि इस विलयन का घनत्व दिया है, देखो घनत्व दिया है, इसका मतलब बच्चा बच्चा क्या हुआ, घनत्व क्या होता है, घनत्व जो होता है द्रव्यमान बटे आयतन होता है, द्रव्यमान बटे आयतन होता है। तो यहां से आप, हमें क्या पता है, घनत्व पता है, द्रव्यमान पता है, आयतन नहीं पता। तो यहां से जब आयतन निकालोगे तो आयतन कितना हो जाएगा बच्चों, द्रव्यमान बटे घनत्व। और द्रव्यमान कितना दिया है, जो आपका द्रव्यमान आएगा देखो जो आपका द्रव्यमान आएगा, द्रव्यमान कितना आएगा, 100 ग्राम, ठीक है। द्रव्यमान कितना है बच्चों, 100 ग्राम। विलयन का द्रव्यमान होगा ना 100 ग्राम। भाई देखो जब विलयन आपका है उसमें से एच एन ओ थ्री कितना है, 68 ग्राम, और 100 ग्राम टोटल विलयन है, तो यहाँ विलयन का आयतन लिखोगे ना, तो विलयन का द्रव्यमान डिवाइड बाई आयतन के घनत्व कितना होगा, घनत्व तो आपको दिया है कितना, घनत्व दिया है आपको बच्चों 1.504 ये दिया है, ठीक है, इतना दिया है। जब इसको सॉल्व करोगे तो इस कितना आएगा, six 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 point five M L, ठीक है। और लीटर में चेंज करोगे तो ये जीरो पॉइंट जीरो एक हज़ार से डिवाइड कर देना, ठीक है। उसके बाद अब क्या पूछ रहा है, मोलरता। तो मोलरता क्या होता है बच्चों बताओ, मोलरता होता है विलेय के मोल डिवाइड बाई विलयन का आयतन लीटर में। तो ये बताओ यहाँ पे हमें विलेय के मोल कैसे निकालोगे, विलेय की मात्रा डिवाइड बाई यही होगा। अब विलेय की मात्रा कितनी है, 68 ग्राम, और अड़सठ डिवाइड बाई इसका मोलिकुलर वेट कितना होता है बच्चों, चौदह एक पंद्रह, अड़तालीस, और अड़तालीस में पंद्रह जोड़ोगे तो कितना, तिरसठ आएगा। तो अड़सठ डिवाइड बाई तिरसठ ये हो गया मोल, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे नीचे क्या लिखोगे, ये आ गए मोल, ठीक है। और डिवाइड बाई किससे करोगे, विलयन के आयतन से, और विलयन का आयतन कितना निकाला हम लोगों ने, sixty point five into one thousand करो, ठीक है, ये आ गया। इसके बाद जब इसको सॉल्व करोगे बच्चों, पूरा सॉल्व करने के बाद ये आएगा बच्चों आपका मोलरता जो आएगी वो आएगी वो, ए, कितना आएगा, वन सिक्स टू थ्री ये आएगा, ठीक है। कितना, one six point two three mole per litre, ठीक है, ये आएगा, ठीक है। या इसी को मोलरता लिख सकते हो कैपिटल एम से, ठीक है। तो ये बताओ इसमें कोई दिक्कत बच्चों आप लोग को, क्वेश्चन नंबर फोर में कोई दिक्कत? देखो उसमें जो दिया है वही देखो क्या कह रहा है, देखो एक बार देखो क्वेश्चन नंबर फोर फिर से देखो, पढ़ रहा हूँ। कह रहा है कि एक प्रयोगशाला में सांद्र नाइट्रिक अम्ल द्रव्यमान की दृष्टि से, देखो उसमें क्या दिया है, सांद्र नाइट्रिक अम्ल द्रव्यमान की दृष्टि से, ठीक है। तो उसमें कह रहा है कि नाइट्रिक अम्ल का अड़सठ परसेंट क्या है, अड़सठ परसेंट जलीय विलयन है, ठीक है। नाइट्रिक अम्ल का अड़सठ परसेंट जलीय विलयन, इसका मतलब क्या है कि इसमें नाइट्रिक अम्ल का द्रव्यमान कितना हो जाएगा, अड़सठ ग्राम, ठीक है। उसके बाद कह रहा है यदि इस विलयन का घनत्व 1.504 ग्राम पर एमएल हो तो अम्ल के इस नमूने की मोलरता ज्ञात करना है। बहुत सिंपल था। अब घनत्व दिया है, इसका मतलब द्रव्यमान बटे आयतन। अब द्रव्यमान विलयन, विलयन का द्रव्यमान लिखोगे ना तो कितना होगा, हंड्रेड। तो यहाँ पे ये बताओ ये हंड्रेड कहाँ से आया सर, है ना, तो यहाँ पे लिख लो ये विलयन का द्रव्यमान होगा, ठीक है, जिसमें नाइट्रिक अम्ल मिलाया गया ना, तो हंड्रेड ग्राम होगा, ठीक है। हंड्रेड ग्राम में अड़सठ आया ना, अड़सठ परसेंट मतलब क्या हुआ जलीय विलयन का कि हंड्रेड परसेंट में अड़सठ परसेंट के ये है, उसके बाद जो आपका बिल, बिल, जो आप पूरा विलयन है वो कितने हंड्रेड परसेंट होगा ना, उसमें है ये आपका अड़सठ परसेंट एच एन ओ थ्री। तो समझ में आ गया, विलयन का द्रव्यमान हंड्रेड है तो यहाँ द्रव्यमान हंड्रेड रखोगे और घनत्व तो आपको दिया वन पॉइंट फाइव जीरो, यहाँ से आयतन आ गया और जो आयतन आएगा एम एल में, और इसको आप लीटर लीटर में कन्वर्ट भी कर लोगे तो वन थाउजेंड डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा मोलरता। मोलरता क्या होती है, विलेय के मोल, विलेय के मोल कैसे निकालोगे, मात्रा बटे मोलर मास। अब मात्रा कितनी दी है सिक्सटी एट और मोलर मास कितना होता है आपका इसका एच एन ओ थ्री का कितना होगा तिरसठ, निकाल लोगे। हाइड्रोजन वन, नाइट्रोजन चौदह, सोलह तीन अड़तालीस, तो अड़तालीस पंद्रह कितना हो गया तिरसठ। अब यहाँ जब डिवाइड करोगे पूरा सॉल्व करोगे सोलह दशमलव दो तीन मोल पर लीटर आएगा, ठीक है। तो यहाँ से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब इसके बाद आते हैं पांचवा नंबर क्वेश्चन। देखिए बच्चों, पांचवा नंबर क्वेश्चन पढ़िए कि ग्लूकोज का एक जलीय विलयन है, ठीक है, ग्लूकोज का एक जलीय विलयन है, ठीक है, एक विलयन जलीय विलयन, ठीक है, दस परसेंट डब्ल्यू बाई डब्ल्यू, इसका मतलब क्या होता है समझो पहले। Question number five, question number five, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, ठीक है। इसमें देखो दस परसेंट डब्ल्यू बाई डब्ल्यू का जलीय विलयन है, किसका, ग्लूकोज का, ग्लूकोज, ठीक है, सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, ठीक है। अब ये बताओ दस परसेंट डब्ल्यू बाई डब्ल्यू का मतलब क्या होता है, देखो समझो, इसमें दस percent W by W glucose है, ठीक है, जलीय विलयन इसका। अब ये बताओ मुझे इसका मतलब क्या हुआ, दस ग्राम यहाँ पे जो ग्लूकोज की मात्रा होगी, ग्लूकोज ग्लूकोज, ठीक है, ग्लूकोज की जो आपकी मात्रा होगी या ग्लूकोज का जो द्रव्यमान होगा, ग्लूकोज का जो द्रव्यमान होगा या मात्रा भी कह लो एक ही है, उसको W W one W two कह दो, ठीक है, ये विलेय होगा, ठीक है, इसको क्या बोलेंगे, विलेय का काम करेगा। तो दस परसेंट देखो इसका समझो, दस परसेंट डब्ल्यू डब्ल्यू का मतलब होता है कि जो आपका पहला होगा, इस जो आप दस परसेंट है मतलब ग्लूकोज है, इसका मतलब क्या हुआ कि आपका डब्ल्यू टू जो विलेय का द्रव्यमान है या विलेय की मात्रा है वो कितनी है, दस ग्राम, ठीक है बच्चों। पहले जो सबसे पहले समझने की बात है कि दस परसेंट जलीय विलयन किसका, ग्लूकोज का, तो ग्लूकोज क्या होगा, विलेय हो गया, इसका मतलब विलेय हो गया जब ये, तो इसका मतलब क्या हो गया कि दस ग्राम क्या होगी आपकी विलेय ग्लूकोज का द्रव्यमान, ठीक है, विलेय का द्रव्यमान। अब ये बताओ एक डब्लू तो ये आ गया, और विलयन का द्रव्यमान कितना है, पूरा टोटल विलयन का द्रव्यमान वो तो कितना होगा, सौ, पूरा सौ सौ परसेंट होगा, तो सौ ग्राम होगा। अब ये हो गया। इसके बाद ये बताओ अब विलायक का द्रव्यमान कितना होगा, विलायक का द्रव्यमान, विलायक का द्रव्यमान हो जाएगा आपका। देखो कैसे, अब ये बताओ, मैंने बताया था कि जो विलयन होता है वो होता है विलेय प्लस विलायक, यही होता है विलयन, ये पढ़ाया था ना, विलेय प्लस विलायक मिलके विलयन बनाते हैं। अब हमें क्या विलयन मालूम है, विलेय मालूम है, विलायक नहीं निकाल लोगे, इसको इधर से माइनस कर दोगे। तो ये बताओ जब विलायक का द्रव्यमान निकालोगे तो हंड्रेड, हंड्रेड माइनस कितना, दस, हंड्रेड माइनस दस तो कितना होगा, नाइन्टी ग्राम। और नाइन्टी ग्राम क्या आएगा, विलायक ही तो आएगा। तो यहाँ विलायक का द्रव्यमान कितना हो जाएगा, नाइन्टी ग्राम। बच्चों इतना समझ में आया कि नहीं आया ये बताओ, ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब ये बताओ, इसके बाद आगे क्वेश्चन देखो पढ़ते हैं। ये तो अभी एक लाइन का हमने अर्थ समझा कि दस परसेंट डब्ल्यू डब्ल्यू का मतलब क्या होता है, ठीक है, ये समझ में आ गया सबको, ठीक है। उसके बाद विलयन की मोललता ज्ञात करना है, ठीक है। तो विलयन की जो मोललता है उसके लिए एक चीज़ और कर लूँ, जो आपका ग्लूकोज है, ग्लूकोज का मोलर द्रव्यमान, मोलर द्रव्यमान ये है सी सिक्स कितना हो जाएगा, twelve into six, twelve into six plus twelve into one, ठीक है, समझ में आया। कार्बन बारह होता है, उसका उसके बाद छः, उसके बाद उसका जो परमाणु द्रव्यमान हाइड्रोजन का one, twelve into one plus ये हो जाएगा आपका कितना, सोलह इंटू सिक्स, यही होगा। तो ये जब इसको निकालोगे तो ये आपका आ जाएगा कितना, ये आ जाएगा आपका बच्चों, ये इसमें हो जाएगा, तो जब इसमें सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी आ गया, देखो एक सौ अस्सी ग्राम, ठीक है, ग्राम पर लीटर कर लो, ग्राम पर मोल कर लो, ठीक है, ग्राम पर मोल, ठीक है। इसके बाद ये आपका मोलर मास आ गया, ठीक है, मोलर मास में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ग्राम पर मोल में आ गया। इसके बाद ये हो गया आपका मोलर द्रव्यमान आ गया, यहाँ से सब आ गया। अब ये बताओ हमें क्या निकालना है, मोललता। तो जो मोललता होती है स्मॉल एम, ठीक है, अब मैं सभी जगह मोललता को स्मॉल एम से बताऊंगा, ठीक है, स्मॉल एम, ये क्या होगा, विलेय के मोल डिवाइड बाय विलायक का द्रव्यमान, यही होता है। अब ये बताओ विलेय के, विलेय के मोल, विलेय के मोल कहाँ है, नहीं मालूम। तो विलेय के मोल के लिए क्या करना पड़ेगा, जो आपका विलेय का द्रव्यमान होगा डिवाइड बाय मोलर द्रव्यमान। तो विलेय का द्रव्यमान कितना है, ये दस, और उसका मोलर द्रव्यमान एक सौ अस्सी, ये आ गया आपके विलेय के मोल डिवाइड बाई यहाँ पे विलायक का द्रव्यमान, और विलायक का द्रव्यमान कितना है नाइन्टी, यही है, ठीक है। तो ये जीरो जीरो कट गया। तो यहाँ से बताओ मोलरता कितनी आ जाएगी, वन बाई जब ये पूरा सॉल्व कर लोगे आप तो आपकी मोललता जो आएगी पूरा one point nine into eighteen हो जाएगा ये। इसके बाद जब इसको सॉल्व करोगे zero point six one seven मोललता, ठीक है। ये आपका सिक्स छः सौ सत्रह, जीरो दशमलव छः सौ सत्रह मोलल, ठीक है। ये आपकी आ गई मोललता। इसके बाद इसमें क्वेश्चन में इतने में नहीं है ख़त्म, अभी और कह रहा है, देखो कह रहा है कि विलेय तथा विलायक के मोल अंश की गणना कीजिए। अब इसमें मोल अंश कैसे निकालोगे, ये पहला पार्ट हो गया। दूसरा पार्ट देखो, विलेय और विलायक के मोल अंश निकालना है, ठीक है। तो ये बताओ बच्चों, अगर मोल अंश निकालना है तो क्या होगा, जैसे विलेय का निकालना है तो विलेय का मोल अंश कैसे देखोगे, देखो विलेय के मोल अंश निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, विलेय के मोल अंश मतलब आपका हो जाएगा आपका विलेय का मोल अंश। तो विलेय का मोल अंश कैसे निकालोगे बच्चों, देखो विलेय का मोल अंश निकालने के लिए विलेय के मोल, और विलेय के मोल कहाँ है, ये है, यही तो है, ten by one, ten by one eighty. उसके बाद विलेय प्लस विलायक के मोल, टोटल दोनों के मोल होते हैं, ठीक है। तो विलेय के मोल तो यही हो गए। और विलायक के मोल कैसे निकालोगे, विलायक का द्रव्यमान, ठीक है, समझ में आया। विलेय के मोल जब निकालते हैं तो इसमें क्या करते हैं, जब इसमें मोललता निकालते हैं तो इसमें ये तो आ गया विलेय के मोल, ठीक है, ये सिंपल। उसके बाद आप जब इसको निकालोगे तो ये कितना हो जाएगा, देखो यहाँ पे 90 ग्राम है और विलायक ये है 90 ग्राम और डिवाइड बाई कौन है, वाटर, यही तो है विलायक। अब ये वाटर का कितना होता है, 18, यही हुआ, ठीक है। अब बच्चों जब इसको सॉल्व करोगे, तो जब इसको सॉल्व करोगे आप तो विलेय का जो मोल अंश आएगा वो कितना आएगा पता है, जो आपका विलेय का मोल अंश आएगा वो कितना आएगा समझ, ग्लूकोज का जीरो पॉइंट जीरो वन ये आएगा, ठीक है। अब जब एक का आ गया तो दूसरे का कैसे निकालते हैं, वन से माइनस कर दो। जब एक का ये मान लो एक्स, एक्स वो कौन सा है, टू आया, विलेय का आया, तो एक्स वन निकालने के लिए क्या करोगे, एक्स वन निकालोगे तो वन माइनस एक्स टू, यही होता है, क्योंकि दोनों का सम क्या होता है, एक्स वन एक्स टू क्या होता है, वन होता है। तो X one plus X two बराबर वन, तो एक्स वन निकालने के लिए एक्स वन क्या है, विलायक का मोल, तो वन माइनस एक्स टू। अब इसको वन से माइनस करोगे तो क्या आएगा, one minus zero point zero one, तो ये आ जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो दशमलव नाइन नाइन, यही आएगा, ठीक है, जीरो दशमलव नाइन नाइन आएगा, ठीक है। तो ये आपका आ गया विलायक के मोल अंश, इसको लिख लो विलायक का मोल अंश, विलायक का मोल अंश, ठीक है। विलायक का मोल अंश कितना है? जीरो दशमलव नाइन नाइन। अच्छा बच्चों, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम? सिर्फ फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है सब, ठीक है। कोई दिक्कत हो बताओ। बस यहाँ पे मेन खेल होता है, जो यहाँ से निकल गया, यहाँ पे सही लिख गया जो, उसके बाद कोई दिक्कत नहीं आती, ठीक है। अब ये बताओ, इसके बाद मोलरता निकालनी है। अब मोलरता निकालने के लिए देखो आगे कुछ दिया है, देखो मोलरता निकालने के लिए कुछ दिया है। अब क्या दिया है वो देखो, देखो मोलरता के लिए कुछ दिया है बच्चों इसमें। ये आगे क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें दिया है बच्चों मोलरता के लिए कि इसमें यदि विलयन का घनत्व दिया हो, विलयन का घनत्व दिया है, विलयन का घनत्व कितना दिया है, 1.2 ग्राम पर एमएल ये दिया है, ठीक है। अब ये बताओ, जब विलयन का घनत्व दिया है तो घनत्व क्या होता है, द्रव्यमान बटे आयतन। तो यहाँ से आयतन निकाल लो, आयतन क्या होगा विलयन का, ये विलयन का आयतन कितना हो जाएगा, द्रव्यमान, विलयन का द्रव्यमान डिवाइड बाय विलयन का घनत्व, यही होगा। अब द्रव्यमान कितना दिया है बच्चों, द्रव्यमान कितना है हंड्रेड, और ये कितना है वन पॉइंट टू, इसको जब वन थाउजेंड से डिवाइड कर दो तो ये हो गया। अब जब इसको सॉल्व करोगे तो ये कितना आएगा पता है, जब इसको सॉल्व किया जाएगा तो ये आपका आएगा, इसको सॉल्व करने पर ये पूरा आता है जीरो दशमलव जीरो दशमलव जीरो एट, जीरो दशमलव जीरो एट थ्री थ्री लीटर में, लीटर में आएगा, ठीक है, ये आएगा। तो ये आयतन यहाँ से आ गया। अब आयतन हमें विलयन का आयतन मालूम चल गया, ठीक है। अब विलयन का आयतन निकाल लिया तो मोलरता तो आई जाएगी ना। अब अब मोलरता क्या हो जाएगी, विलेय के मोल डिवाइड बाय विलयन का आयतन। अब विलेय के मोल क्या होगा, ten divide by one eighty divide by कितना, जीरो दशमलव जीरो एट थ्री थ्री। अब जब इसको सॉल्व करोगे बच्चों तो आपका जो मोलरता आएगी वो कितना आएगा, zero point six seven capital M मोलरता ये आएगी, ठीक है। देखो एक बार समझो यहाँ पे पूरा, एक बार फिर से क्विक रिवाइज कर लो, देखो कैसे क्या है। इसमें क्या कह रहा है, दस percent W by W glucose इतना, ठीक है, एक जली विलयन लिया इसका दस परसेंट डब्ल्यू बाई डब्ल्यू। तो इसका मतलब क्या हुआ बच्चों कि ये आपकी द्रव्यमान प्रतिशत है। तो द्रव्यमान प्रतिशत मैंने बताया था कि द्रव्यमान प्रतिशत मतलब इसमें द्रव्यमान का ही सब कुछ है। तो दस परसेंट डब्ल्यू डब्ल्यू ग्लूकोज क्या है, जलीय विलयन है, इसका मतलब ग्लूकोज क्या है, इसमें क्या कर रहा है, विलेय का पार्ट है। तो विलेय आपका कितना है, दस ग्राम, ठीक है। और उसके बाद विलयन का कितना है, हंड्रेड, टेन परसेंट क्या है विलेय, और नाइन्टी परसेंट क्या है आपका विलायक, तो इसका मतलब विलयन कितना होगा, टोटल हंड्रेड होगा, ठीक है, क्योंकि दो विलेय और विलायक का जब सम करोगे तो हंड्रेड होगा, टेन प्लस नाइन्टी कितना होता है हंड्रेड, तो ये समझ सही है इसका मतलब, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आता है पहला क्वेश्चन, मोललता। मोललता कैसे निकालोगे? मोललता विलेय के मोल डिवाइड बाई विलायक का द्रव्यमान, ठीक है, यहाँ से सॉल्व कर लिया। उसके बाद विलेय के मोल अंश, मोल विलेय के मोल अंश क्या होते हैं, विलेय के मोल डिवाइड बाई टोटल विलयन के मोल, ठीक है। इसके बाद विलायक के मोल अंश कैसे निकालोगे, वन माइनस एक्स टू, जो यहाँ से आया वन से माइनस कर दो। इसके बाद ग्लूकोज का मोलर द्रव्यमान ये निकाल लिया। उसके बाद विलयन का घनत्व तो दिया है, उससे हम क्या निकाल लेंगे, विलयन का आयतन, और विलयन का आयतन निकालने के बाद मोलरता ज्ञात कर लेंगे। मोलरता क्या होगी, ये आपका हो जाएगा विलेय के मोल डिवाइड बाई विलयन का आयतन, ठीक है। यहाँ सॉल्व करोगे तो पॉइंट सिक्स सेवन मोलरता आएगा, मोलर, ठीक है। हम्म बच्चों देखिए छठवें नंबर क्वेश्चन देखिए, सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिए। यदि एक ग्राम मिश्रण है, ठीक है, मिश्रण में सोडियम कार्बोनेट एवं सोडियम बाइकार्बोनेट के मोलों की संख्या समान हो तो, कह रहा है कि एक मिश्रण है, ठीक है, उसमें सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, इसका मतलब एक एक कोई मिश्रण है, ठीक है, उसमें sodium carbonate plus sodium bicarbonate, ठीक है, दोनों हैं। अब ये बताओ, और पूरा विलयन कितने का है, मिश्रण जो है एक ग्राम का, ठीक है, टोटल एक ग्राम का है। तो ये मान ये मान के चलो, अगर यहाँ पे हम कहें मिश्रण का द्रव्यमान कितना गिवन है बच्चों, एक ग्राम, ठीक है। अब मिश्रण में क्या है, सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट। अब सोडियम कार्बोनेट अगर लेंगे, सोडियम कार्बोनेट की क्या द्रव्यमान कितना हो जाएगा, का द्रव्यमान माना माना सोडियम कार्बोनेट का द्रव्यमान कितना हो जाएगा, एक्स ग्राम मान लो, ठीक है। और इसमें क्या है, जब सोडियम कार्बोनेट का द्रव्यमान इतना है तो सोडियम बाइकार्बोनेट का कितना हो जाएगा बच्चों, कॉमन सेंस कितना हो जाएगा, क्या यही होगा one minus x, one minus x gram. समझ में आया कैसे हुआ? देखो अब ये पूरा टोटल कितने का है, एक ग्राम का, ठीक है, टोटल कितना एक ग्राम, उसमें से हमने कर लिया ये एक्स है, ठीक है, तो ये कितना होगा, वन माइनस एक्स होगा ना भाई। ये बताओ, जब एक्स सोडियम कार्बोनेट है प्लस सोडियम बाइकार्बोनेट नहीं मालूम है, उसको वाई मान लो, हैं, और उसके बाद एक ग्राम टोटल है दोनों का सम, तो ये बताओ जब वाई निकालोगे तो वाई क्या हो जाएगा, वन माइनस एक्स, तो इसका मतलब वाई की वाई क्या है, ये सोडियम बाइकार्बोनेट, तो क्या होगा वन माइनस एक्स, समझ में आ गया। तो यहाँ पे सोडियम कार्बोनेट का द्रव्यमान हमने मान लिया एक्स ग्राम है, तो सोडियम बाइकार्बोनेट ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, वन माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक है, टोटल में से माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब ये बताओ अगर इतना समझ गए हो तो ये बताओ बच्चों, मुझे एक चीज बताओ, उसके आगे वो क्या कह रहा है कि इसमें दोनों की सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट के मोलों की संख्या क्या है, समान है। अब मोलों की संख्या समान दे दी है तो इनके मोल निकाल लो। तो यहाँ पे निकालो सोडियम कार्बोनेट के की मोलों की संख्या की मोल क्या हो जाएंगे, मात्रा बटे, तो मात्रा कितनी है एक्स, सोडियम कार्बोनेट की मात्रा कितनी है एक्स, और यहाँ पे क्या हो जाएगी, इसका मोलर द्रव्यमान कितना हो जाएगा 106। जब निकालोगे 23 इंटू टू फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स और 48, ठीक है, 46 और 48, चौरानवे और चौरानवे और 12 कितने हो जाएंगे आपके 106, ठीक है। तो इस तरह निकालना है मोलर द्रव्यमान। तो ये कितना आ गया x upon one by one zero six. और दोनों के मोलों की संख्या क्या है, बराबर है, तो सोडियम कार्बोनेट की मोलों की संख्या, उसके बाद किसके निकालोगे, सोडियम बाइकार्बोनेट के के मोलों की संख्या, तो इसमें इसकी मात्रा कितनी है one minus x divide by इसके मोलर द्रव्यमान कितना हो जाएगा, इसका मोलर द्रव्यमान हो जाएगा, इसमें देखो एक सोडियम कम हो जाएगा, तो 106 में जब 23 लेस करोगे तो कितना हो जाएगा आपका, जब 23 लेस करोगे तो 87, ठीक है, कितना आएगा बच्चों 80, क्या आएगा बताओ, सही है, जब 23 कम करोगे तो 83 आएगा, ठीक है, कितना आएगा बच्चों 83, ठीक है। अब जब ये बताओ सोडियम बाइकार्बोनेट के मोल आ गए यहाँ से, ये दोनों समझ में आया, ठीक है। अब दोनों के मोलों की संख्या क्या है, इक्वल है, तो यहाँ पे जब समीकरण नंबर एक कर लो, समीकरण नंबर दो कर लो, समीकरण एक समीकरण दो क्या हो गए बराबर, गिवन है कि दोनों के मोलों की संख्या बराबर होगी, समीकरण एक बराबर समीकरण नंबर दो ये करोगे, जब समीकरण एक में बराबर दो करोगे तो क्या हो जाएगा बच्चों, x divide by one by one zero six बराबर one minus x divide by eighty three, यही होगा, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत? अब यहां से क्या निकालना है हमको, x की वैल्यू। अब x को जब निकालोगे तो जो x कैलकुलेट करोगे तो x की वैल्यू क्या आएगी पता है, जब आप x कैलकुलेट करोगे तो x की वैल्यू आएगी आपकी, ये आपका आएगा, देखो यहाँ पे थोड़ा सा ये है कि हम्म तो यहाँ पे देखो बच्चों, यहाँ पे क्या है, एक हाइड्रोजन भी है, तो यहाँ पे 84 हो जाएगा बच्चों, ठीक है। एक सोडियम अलग हो गया, हाइड्रोजन भी तो ऐड हुआ तो 84 होगा, ठीक है।
यहाँ पे अगर एक सोडियम अलग हुआ है यहाँ से तो एक H भी जुड़ गया ना, तो एक यहाँ पे ऐड हो जाएगा और तो 84 हो जाएगा, ठीक है। मैंने यहाँ पे हाइड्रोजन का ऐड नहीं किया था, ठीक है, तो 84 होगा। अब ये बताओ, ये हो जाएगा 84, सब जगह कर लेना बच्चों 84, ठीक है। इसके बाद ये बताओ बच्चों, समीकरण एक को समीकरण दो के बराबर क्यों किया? क्योंकि क्वेश्चन में गिवन है कि दोनों की मोलों की संख्या क्या है, इक्वल है, तो दोनों के मोल इक्वल कर दिए। अब यहाँ से जो x की वैल्यू आएगी, x की वैल्यू आपकी आएगी जीरो दशमलव क्या आएगी बच्चों, जीरो दशमलव जीरो दशमलव डबल फाइव एट ग्राम, ठीक है। ये आ गई आपकी x की वैल्यू। अब x क्या था, N A two N A two C O three का द्रव्यमान, तो यहाँ पर रख दो जीरो दशमलव फाइव फाइव एट ग्राम। अब इसको वन से माइनस करोगे, तो जब वन से माइनस करोगे तो समथिंग ये आएगा फोर जीरो दशमलव फोर फोर समथिंग कुछ आएगा, ठीक है, फोर फोर टू, ठीक है, फोर फोर टू ग्राम। यहाँ तक कोई दिक्कत, यहाँ तक कोई दिक्कत बच्चों? देखो कुछ नहीं किया, मिश्रण का द्रव्यमान दिया वन ग्राम, उसमें सोडियम कार्बोनेट सोडियम बाइकार्बोनेट है, ठीक है, तो इसका मतलब सोडियम कार्बोनेट का द्रव्यमान हमने मान लिया एक्स ग्राम, तो इसका मतलब सोडियम बाइकार्बोनेट का द्रव्यमान कितना हो जाएगा वन माइनस एक्स ग्राम, ठीक है। तो ये बताओ, जब सोडियम इसके दोनों के, अब कह रहा है कि सो, सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट के मोलों की संख्या क्या है, समान है, तो दोनों के समान मोलों की संख्या मोलों की संख्या निकाल ली हमने, ठीक है। और उसके बाद क्या कर दी, दोनों को समान है तो इसका मतलब दोनों को इक्वल कर देंगे। तो जब दोनों को इक्वल करेंगे तो यहाँ से जब x की वैल्यू आएगी कितनी आएगी, इतना, तो x क्या है, इसका द्रव्यमान, और वन से माइनस करोगे तो इतना आएगा, ठीक है, वो सोडियम बाइकार्बोनेट का द्रव्यमान आ गया। तो यहाँ से द्रव्यमान आ गए इनके, ठीक है, इतना कहीं दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसके बाद आगे आगे देखो क्या है, आगे क्वेश्चन पढ़ो क्या कह रहा है, कह रहा है तो इस मिश्रण से पूर्णतः क्रिया करने के लिए 0.1 M मोलर HCl के कितने ml की आवश्यकता होगी। हम्म अब देखो क्रिया करा रहा है ये, ठीक है, मतलब सोडियम कार्बोनेट किससे करेगा क्रिया, HCl से भी करेगा और सोडियम बाइकार्बोनेट भी किससे करेगा, HCl से, ठीक है। तो उसमें कह रहा है कितने ml, इसका मतलब इनका आयतन निकालना है, ठीक है। इस मिश्रण से पूर्णतः क्रिया करने के लिए 0.1 मोलर HCl के लिए कितने ml की आवश्यकता होगी, ml मतलब द्रव्यमान, ठीक है, मिलीलीटर। तो मिश्रण से पूर्णतः क्रिया करने के लिए, मिश्रण क्या है, Na2CO3 और सोडियम बाइकार्बोनेट, तो इनसे जब क्रिया करेगा HCl, ठीक है, तो देखो जब हम इंडिविजुअल कराएंगे किससे, पहले Na2CO3 जो होगा किससे क्रिया करेगा बच्चों, HCl से, ठीक है, तो क्या बनाएगा, NaCl, ठीक है, NaCl बनाएगा, और क्या बनाएगा, CO2 बनाएगा, ठीक है। तो जब NaCl बनाएगा, CO2 बनाएगा और H2O बनाएगा, तो H2O भी बनाएगा और CO2 भी बनाएगा, ठीक है, ये बनाएगा। इसके बाद यहाँ पे देखो सोडियम बाइकार्बोनेट, अब यहाँ पे बैलेंसिंग करो, यहाँ पे टू एन ए सी एल हो जाएगा तो टू एच सी एल हो जाएगा। तो ये बताओ N A two C O three कितना है, इसका कितना एक सौ छः ग्राम होता है, ठीक है। अब एक सौ छः ग्राम इसके मोल हैं, इसके कितने हो जाएंगे सेवेंटी थ्री, क्योंकि एच सी एल का कितना हो जाएगा थर्टी फाइव दशमलव पाँच ये होता है सी एल का, और एच एक हो जाएगा तो थर्टी सिक्स हो जाएगा, तो उसको जब डबल करोगे तो तिहत्तर ग्राम, ठीक है, ये हो गया इसके। अब यहाँ से देखो, ये बताओ जब एक सौ छः ग्राम में कितने ग्राम एच सी एल है, तिहत्तर, ठीक है। तो यहाँ पे लिखो एक सौ छः ग्राम N A two C O three को जब मिलाया जाता है N A two C O three में एच सी एल को, एच सी एल की मात्रा कितनी है तिहत्तर ग्राम। इसको जब मिलाने पर एच सी एल की मात्रा कितनी है, ये है। तो जब ये बताओ, जब एक सौ छः ग्राम को जब मिलाओगे किसमें, पूर्णतः क्रिया के लिए आवश्यक, ये आवश्यक एच सी एल की मात्रा कितनी है तिहत्तर ग्राम। तो ये बताइए मुझे, जब हम यहाँ पे N A two C O three द्रव्यमान कितना है, ये जो निकाले हैं जीरो दशमलव, तो ये बताओ जीरो दशमलव फाइव फाइव एट ग्राम में एच सी एल, आवश्यक एच सी एल कितना हो जाएगा, तब आवश्यक एच सी एल का द्रव्यमान या मात्रा कुछ भी कह लो कितना हो जाएगा बच्चों, सेवेंटी थ्री डिवाइड बाई एक सौ छः गुणे जीरो दशमलव फाइव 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 एट ये है, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा बच्चों, जब इसको सॉल्व करोगे आप, जब इसको आप सॉल्व करोगे पूरा, तो ये आपका आ जाएगा जीरो दशमलव three eight four gram, three eight four gram, zero दशमलव थ्री एट फोर ग्राम, ठीक है। ये किसकी मात्रा आ गई, आवश्यक एच सी एल का द्रव्यमान, ये किसका द्रव्यमान आ गया, एच सी एल जब हम रिएक्शन करेगा तो उसमें एच सी एल का आवश्यक एच सी एल कितना हो जाएगा, इतना। किससे रिएक्शन कर रहा है, N A two C O three से। अब इसमें ये बताओ, मिश्रण में अभी हमने N A two C O three से ही कराया, इसके बाद मिश्रण में और कौन है, सोडियम बाइकार्बोनेट भी है, तो सोडियम बाइकार्बोनेट से रिएक्शन करेगा। तो यहाँ पे देखो, जब सोडियम बाइकार्बोनेट से रिएक्शन कराओगे N A S C O three, यहाँ पे हो जाएगा आपका एट्टी फोर, ठीक है, एट्टी फोर ग्राम, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा तिहत्तर ग्राम ही रहेगा, ठीक है। इसके बाद जब इसको सोडियम बाइकार्बोनेट से कराते हैं बच्चों, तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे देखना एच सी एल है, ठीक है। अब यहाँ सोडियम तो एक ही है, तो एन ए सी एल यहाँ पे एक ही होगा, एच सी एल एक ही होगा, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स, हाँ थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव ग्राम ये होगा। तो ये बताओ, मतलब eighty four gram sodium bicarbonate में आवश्यक एच सी एल की मात्रा कितनी है, इतनी, ठीक है। लेकिन उसमें हमें दिया कितना है सोडियम बाइकार्बोनेट मात्रा, ये इतनी है, तो इतने में कितना होगा, जब इतने में इतना तो इतने में कितना, तो कैसे निकालोगे, देखो यहाँ पे देखना इस, अब इस रिएक्शन को, जब इतने में एट्टी फोर ग्राम में सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, में आवश्यक HCl, आवश्यक HCl का द्रव्यमान कितना दिया है बच्चों, 36.5 ग्राम, यही है। अब जब इतना में इतना है तो इतने में कितना होगा, जीरो दशमलव फोर फोर टू ग्राम में आवश्यक, आवश्यक HCl कितना हो जाएगा, 36.5 डिवाइड बाई कितना, 84 इंटू जीरो दशमलव फोर फोर, जीरो दशमलव फोर फोर टू ग्राम ये होगा, ठीक है। अब जब इसको सॉल्व करोगे बच्चों, तो जब इसको सॉल्व करते हैं तो क्या आता है, देखो इसका जो द्रव्यमान आएगा जीरो दशमलव वन नाइन टू, कितना, जीरो दशमलव वन नाइन टू ग्राम, ये ग्राम आ गया, ठीक है। तो ये बताओ बच्चों, अब ये बताओ जब ये क्या है, देखो सोडियम बाइकार्बोनेट पूर्णतया किससे क्रिया कर रहा है, HCl से, ठीक है, पूर्णतया पूरी तरह से। जब इसको रिएक्शन इससे करेगा तो ये कितने, देखो इसके द्रव्यमान जो आएगा किसका, यहाँ पे सोडियम बाइकार्बोनेट का, ठीक है। तो सोडियम बाइकार्बोनेट का द्रव्यमान कितना आया, जीरो दशमलव वन नाइन टू ग्राम, ठीक है। इसी प्रकार से हमने सोडियम कार्बोनेट का निकाल लिया है और सोडियम बाइकार्बोनेट का निकाल लिया है, ठीक है। और हमारा जो मिश्रण है वो कौन सा है, किससे मिलकर बना हुआ है, सोडियम कार्बोनेट से और सोडियम बाइकार्बोनेट से, ठीक है। तो दोनों का द्रव्यमान हमने यहाँ पे कैलकुलेट कर लिया है, जो रिएक्शन के बाद में, जो क्रिया करने के बाद मिश्रण है ना, क्रिया करने के बाद द्रव्यमान क्या हो गया उसका, ये है, ठीक है। जब क्रिया करेंगे तो क्रिया करने के बाद दोनों का द्रव्यमान क्या है, हमने निकाल लिया। अब यहाँ पे हमने दोनों किसका, HCl का द्रव्यमान यहाँ भी निकाल दिया, यहाँ भी निकाल लिया। अब दोनों को क्या करोगे, जोड़ दोगे। तो ये बताओ इसको, ये बताओ, हाँ, कुल द्रव्यमान, कुल द्रव्यमान किसका, HCl का। तो HCl का कुल द्रव्यमान कितना हो जाएगा, जीरो दशमलव थ्री एट फोर प्लस जीरो दशमलव वन नाइन टू ये, ठीक है। अब इसको जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, जीरो दशमलव फाइव सेवन सिक्स ग्राम, ये हो गया, ठीक है। ये कुल द्रव्यमान किसका आ गया, HCl का। जब कुल द्रव्यमान HCl का आ गया तो ये बताओ, इसमें दिया है क्वेश्चन में जीरो दशमलव वन मोलरता HCl, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया, मोलरता दी है। तो यहाँ पे ये बताओ, यहाँ से मोलरता का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, मोलरता। अब यहाँ पे देखो बच्चों, मोलरता क्या हो जाएगी, यहाँ से जो मोलरता निकालोगे मोलरता, मोलरता क्या हो जाती है, विलेय के मोल डिवाइड बाई विलयन का आयतन, ठीक है। तो यहाँ मोलरता जब निकालोगे किसी एच सी एल की, तो यहाँ एच सी एल का द्रव्यमान निकालोगे तो द्रव एच सी एल का मतलब यहाँ पे मोल होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हो जाएगा उसका, तो ये बताओ, ये बताओ यहाँ पे हमें निकालना क्या है इसमें, बेसिकली आयतन निकालना है, ठीक है। तो ये बताओ मोलरता होती है आपकी विलेय के मोल डिवाइड बाई विलयन का आयतन, तो यहाँ पे हो जाएगा विलेय के मोल और विलयन का आयतन, विलयन का आयतन, यही होता है फॉर्मूला, ठीक है। अब ये बताओ बच्चों, जब मोलरता अब हमें कितना गिवन है, पॉइंट वन एम, और विलयन का आयतन निकालना है, तो विलयन का आयतन कैसे निकाल लोगे, विलयन का आयतन लीटर में, ठीक है। तो विलयन का आयतन क्या हो जाएगा, ये मोलरता नीचे चली जाएगी, और विलेय के मोल, विलेय के मोल क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे देखो कुल द्रव्यमान हमने निकाल लिया है, ठीक है। तो कुल द्रव्यमान कितना आया है, ये है, ठीक है। तो जीरो दशमलव फाइव सेवन सिक्स ये होगा, डिवाइड बाई मात्रा बटे अणुभार, अणुभार इसका मोलर मास कितना होता है एच सी एल का, थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है, और divide by point one M zero दशमलव वन, ये हो गया। अब इसको जब सॉल्व करोगे तो इसकी आयतन क्या आएगा, देखो जब इसको सॉल्व करोगे बच्चों तो इसका जो आयतन आएगा वो कितना आएगा, देखो इसको सॉल्व करने पर बच्चों इसका आएगा आयतन 157, कितना आएगा 157.8 एम एल, ठीक है, एम एल में आयतन आएगा इसका, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत, एक बार इसको और बताता हूँ, देखो एक बार और समझो इसको, देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स एक बार और समझो। देखो बच्चों क्या है, सबसे पहले उसने मिश्रण दिया है, उसका द्रव्यमान दिया है एक ग्राम, उसमें मिश्रण में क्या है N A two C O three और सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। अब दोनों को द्रव्यमान हमने ले लिया, सोडियम कार्बोनेट का भी द्रव्यमान हमने एक्स मान लिया और उसका हो जाएगा वन माइनस एक्स, ठीक है। अब ये बताओ सोडियम, अब इसमें कह रहा है कि सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट की मोलों की संख्या क्या है, समान है, ठीक है। अब यहाँ से जब मोलों की संख्या समान हो गई तो ये बताओ जब मोलों की संख्या समान हो गई तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, दोनों के मोल निकाल के उसको इक्वल कर देंगे और यहाँ से एक्स की वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे। तो यहाँ से एक्स क्या आ गया, इतना और इतना, ये द्रव्यमान इतना आ गया, ठीक है, ये मिश्रण में है, ठीक है। इसके बाद ये बताओ इतने करने के बाद हमें आगे बढ़ते हैं जब, तो उसमें क्या कह देता है कि मिश्रण जो आपका है उसकी जो क्रिया पूर्ण पूर्णतः क्रिया कराते हैं किससे, zero point one molar S C L विलयन से, ठीक है। तो ये बताओ जब हम उसकी क्रिया इससे कराएंगे पॉइंट वन एम एल से, तो हम क्या करेंगे, जो मिश्रण में हमारा है सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट दोनों ही क्या करेंगे, रिएक्शन करेंगे अलग अलग। तो सोडियम कार्बोनेट से कराया था पहले, ठीक है, तो उसकी जो मोल थे उसकी मात्रा मतलब जो ग्राम में थी, ठीक है, वो दोनों क्या हो जाएंगे, अगर इतने इतना इससे रिएक्ट कर रहा है इससे, ठीक है, तो फिर इतने ग्राम कि, किसके बराबर हो जाएंगे, तो वो सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या कर लेंगे, उनके द्रव्यमान निकाल लेंगे एच सी एल के जो आवश्यक द्रव्यमान है हमें, ठीक है। अब यहाँ से एच सी एल के द्रव्यमान दोनों से आ गए, दोनों मिश्रण के हैं, दोनों को इक्वल कर देंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, दोनों को हमने प्लस कर दिया, तो यहाँ पे कुल द्रव्यमान आ गया एच सी एल का, ठीक है। अब ये बताओ, जब कुल द्रव्यमान एच सी एल का आ गया तो उसके बाद हम क्या कह रहा है कि मोलरता दी है। अब मोलरता क्या हो जाएगी, विलेय के मोल डिवाइड बाई विलयन का आयतन। अब ये बताओ, विलयन का आयतन निकालना है हमें एम एल में, तो विलयन का आयतन निकालने के लिए विलेय के मोल डिवाइड बाई मोलरता, ठीक है। अब विलयन, हमें विलेय के मोल तो गिवन नहीं है, तो विलेय के मोल कैसे निकालोगे, विलेय की मात्रा कितनी है ये निकाली यहाँ से, द्रव्यमान, ठीक है, द्रव्यमान बटे क्या होता है टोटल मोलर मास, तो मोलर मास कितना होता था ये इंटू पॉइंट वन एम मोलरता। जब इसको सॉल्व करोगे तो विलयन का आयतन one fifty seven point eight M L ये आ गया, ठीक है। देखो सेवन नंबर कह रहा है कि द्रव्यमान की दृष्टि से, द्रव्यमान की दृष्टि से पच्चीस परसेंट विलयन के तीन सौ ग्राम, ठीक है, क्या कह रहा है, द्रव्यमान की दृष्टि से पच्चीस ग्राम, पच्चीस परसेंट, ठीक है, पच्चीस परसेंट विलयन, ठीक है, पच्चीस परसेंट विलयन के तीन सौ ग्राम, ठीक है, और उसके बाद चालीस परसेंट, चालीस परसेंट के विलयन के चार सौ ग्राम, इस तरह गिवन है, को आपस में मिलाने पर प्राप्त मिश्रण का द्रव्यमान प्रतिशत सांद्रण निकालिए। क्या कह रहा है, मिश्रण का द्रव्यमान प्रतिशत सांद्रण निकालिए, ठीक है। तो देखो कैसे होगा, तो यहाँ पे कैसे करोगे बच्चों, देखो यहाँ पे प्रथम विलयन जो है आपका, इसको फर्स्ट विलयन मान लो, ये फर्स्ट है, ये सेकेंड विलयन है, ठीक है, ये सेकेंड विलयन हो गया, ये फर्स्ट विलयन हो गया। अब ये बताओ फर्स्ट विलयन में ये ऐसे करो, प्रथम विलयन, प्रथम विलयन, प्रथम विलयन जो होगा आपका, उसका जो विलेय होगा वो कितना हो जाएगा, प्रथम विलयन में विलेय का द्रव्यमान, प्रथम विलयन में विलेय का द्रव्यमान, विलेय का द्रव्यमान कितना होगा, प्रथम विलयन है उसमें विलेय का द्रव्यमान कितना हो जाएगा बच्चों, पच्चीस परसेंट हो, कितना होगा ये इंटू कितने में, तीन सौ ग्राम में, ठीक है।
पचहत्तर परसेंट, तो पचहत्तर ग्राम ये विलेय का द्रव्यमान आ गया। कितने में? 300 ग्राम में। 300 ग्राम में जो आपको 300 ग्राम का विलयन है टोटल, उसमें आपका विलेय कितना है? 75, ठीक है। अब इसके बाद द्वितीय विलयन देखो, जो सेकंड विलयन है उसमें क्या कह रहा है, उसमें विलेय के मोल निकालो, विलेय के द्रव्यमान निकालो। तो विलेय का द्रव्यमान कैसे निकालोगे बच्चों? देखो 40% का 400 ग्राम, तो 40% का 400, चार चौको सोलह, एक सौ साठ ग्राम। इसमें कितना आया? 160। इसका मतलब 400 में कितना है? 160 ग्राम कितना है विलेय, ठीक है। अब ये बताओ बच्चों, दोनों विलयन को मिलाएंगे तो इनका विलेय का कुल द्रव्यमान कितना हो जाएगा बताओ? तो विलेय का कुल द्रव्यमान, अब कुल द्रव्यमान कितना हो जाएगा? जोड़ जाएगा 160 प्लस 75 कितना हो जाएगा? 235, यही तो होगा 235, ठीक है। उसके बाद विलयन का कुल द्रव्यमान कितना हो जाएगा? विलयन का कुल द्रव्यमान, ठीक है, विलेय का कुल द्रव्यमान आ गया कितना? इतना 235। अब विलयन का कितना हो जाएगा? 300 प्लस 400 कितना? 700 ग्राम। यहाँ तक समझ में आया? जैसा जैसा बोल रहा है वैसे ही वैसे करते जाना है, ठीक है, कुछ इसमें एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। उसमें कह रहा है देखो, पहला विलयन लिया 25%, उसमें 300 ग्राम में 25% विलयन है, ठीक है, 400 ग्राम में इतना 40% है, ठीक है। तो ये बताओ, और सब द्रव्यमान की दृष्टि से, ठीक है, तो यहाँ पे द्रव्यमान प्रतिशत पूछना है, तो परिणामी विलयन में विलेय का द्रव्यमान कितना हो जाएगा? देखो अब ये बताओ, जो परिणामी विलयन होगा, परिणामी विलयन में विलेय का द्रव्यमान प्रतिशत कितना हो जाएगा? विलेय का द्रव्यमान कितना है? 235, और टोटल कितना है? 700 इंटू हंड्रेड, तो परसेंटेज यहाँ से आएगा आपका। अब इसको सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा? Thirty, thirty three point five seven percent ये आएगा, ठीक है। अब जब इतना आया तो इसका मतलब क्या हुआ, अब परिणामी विलयन में विलायक का द्रव्यमान निकाल लो। तो परिणामी विलयन में विलायक का द्रव्यमान, ठीक है, कितना हो जाएगा, हंड्रेड से घटा दो, hundred minus thirty three point five seven, तो कितना आएगा, sixty six point four three, ठीक है, ये परसेंटेज आएगा आपको विलायक का, यही पूछ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट, सात तक कंप्लीट कर लिया, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट, ध्यान दीजिए बच्चों, question number eight, question number eight कह रहा है बच्चों कि दो सौ बाईस दशमलव छः ग्राम एथिलीन ग्लाइकोल है, ठीक है। इसका मतलब एथिलीन ग्लाइकोल कितना है, एथिलीन ग्लाइकोल की जो मात्रा है उसका कितना दिया है, दो सौ बाईस दशमलव छः। तो यहाँ पे एथिलीन ग्लाइकोल, एथिलीन ग्लाइकोल, ठीक है, इसकी मात्रा कितनी दी है, का द्रव्यमान कितना है, कितना दिया है बच्चों, दो सौ बाईस दशमलव छः ग्राम, ठीक है। इसके बाद कह रहा है 200 ग्राम जल को मिलाकर प्रतिहिम मिश्रण बनाया गया, विलयन की मोललता की गणना कीजिए, मोललता ज्ञात करना है, ठीक है। अब ये बताओ एथिलीन ग्लाइकोल का द्रव्यमान इतना दिया है और एथिलो हमें क्या निकालना है, मोललता, ठीक है। अब मोललता निकालनी है जैसे, तो मोललता के लिए क्या चाहिए होगा, एक तो विलय के मोल डिवाइड बाई विलायक का द्रव्यमान। अब यहाँ पे ये बताओ वाटर के जो जल की मात्रा कितनी दी है, 200 ग्राम, तो जल की मात्रा या द्रव्यमान कितना हो गया, जल का द्रव्यमान कितना हो गया, 200 ग्राम, जीरो पॉइंट के जी में होता है विलायक का द्रव्यमान, तो पॉइंट टू के जी, एक हज़ार से डिवाइड कर दोगे, ठीक है, तो के जी में आ गया। अब ये बताओ यहाँ पे हमने विलायक भी आ गया और विलय भी आ गया, ठीक है, तो ये क्या है, विलय है, और ये क्या है, विलायक है, क्योंकि एथिलीन ग्लाइकोल को कहाँ मिलाया जा रहा है, वाटर में, ठीक है। जब इसको वाटर में मिलाएंगे तो इसका मतलब क्या है, ये विलय होगा, ये विलायक होगा, ठीक है। इसके बाद ये बताओ मोलरता क्या होती है, मोलरता, मोलरता, मोलरता निकालना है, मोललता, मोललता, पहले मोललता निकालनी है। तो मोललता क्या होती है, विलय के मोल, और विलय क्या है यहाँ पे, ये एथिलीन ग्लाइकोल, तो एथिलीन ग्लाइकोल का द्रव्यमान दिया है कितना, इसके मोल क्या होंगे, मात्रा बटे अणुभार, मात्रा कितनी दी है दो सौ बाईस दशमलव छः डिवाइड बाई इसका, जब इसका मोलर मास निकालोगे एथिलीन ग्लाइकोल का, इसका फॉर्मूला क्या होता है, C two H four O H का होल ट्वाइस, ये होता है, ठीक है, एथिलीन ग्लाइकोल। तो यहाँ पे इसका जब मोलर मास निकालोगे तो इसका जो मोलर मास आएगा कितना आएगा बच्चों, बासठ ग्राम, ठीक है। ऐसे लो इसका कितना आएगा, बासठ से भाग दोगे तो ये आ गए मोल, विलय के मोल डिवाइड बाई इसका क्या हो जाएगा, विलायक का द्रव्यमान कितना है, पॉइंट टू के जी, ठीक है। अब इसको जब सॉल्व करोगे तो इसकी जो मोलरता आएगी कितनी आ जाएगी, सत्रह दशमलव नाइन फाइव एम स्मॉल एम, ये आ गया, ठीक है। ये हो गया क्वेश्चन। इसके बाद वो कह रहा है बच्चों कि आगे भी क्वेश्चन देखो पढ़ो, यदि विलयन का घनत्व, देखो अब इसमें कह रहा है घनत्व दिया है विलयन का। अब विलयन का घनत्व देने का मतलब है कि द्रव्यमान बटे आयतन, द्रव्यमान विलयन का द्रव्यमान बटे विलयन का द्रव्यमान, विलयन का आयतन, ठीक है, विलयन का आयतन यही होता है। अब ये बताओ घनत्व कितना दिया, घनत्व दिया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे विलयन का द्रव्यमान और बटे विलयन का आयतन, ठीक है। तो ये बताओ बच्चों यहाँ पे, यहाँ से आप कैसे करोगे, यहाँ से सिंपल है, देखो कुछ नहीं करना है, हमें मोलरता निकालनी है। अब मोलरता निकालने के लिए हमें उसको आयतन चाहिए, तो आयतन कैसे निकाल लोगे, देखो जब आयतन निकालना होगा तो कुछ नहीं करना, देखो विलयन का द्रव्यमान डिवाइड बाई घनत्व दिया है, तो यहाँ से आयतन निकाल लो। विलयन का द्रव्यमान कितना हो जाएगा, दो सौ बाईस दशमलव छः ग्राम प्लस दो सौ ग्राम, यही जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा ये चार सौ बाईस दशमलव छः ग्राम। टोटल द्रव्यमान डिवाइड बाई टोटल घनत्व कितना दिया है, घनत्व दिया है इसमें one point zero seven two, यही दिया है। अब दोनों को जब डिवाइड करोगे तो इसमें आयतन कितना आएगा, जीरो दशमलव three four three nine four, three nine four ये है लीटर में, ठीक है। ये आ गया आयतन आपका। अब जब आयतन आ गया तो मोलरता निकाल लो, तो मोलरता जो आएगी यहाँ विलय के मोल डिवाइड बाई विलयन का आयतन। अब विलय के मोल क्या है, विलय के मोल आपके ये हैं दो सौ बाईस दशमलव छः डिवाइड बाई बासठ, विलय के मोल डिवाइड बाई विलयन का आयतन कितना है, जीरो दशमलव थ्री नाइन फोर लीटर ये है, ठीक है। अब ये बताओ जब इसको सॉल्व करोगे तो मोलरता आएगी आपकी nine point ten M, nine point ten molar, ये आपका विलयन की मोलरता आएगी, ठीक है। तो इसमें कुछ करना नहीं था, देखो कुछ भी नहीं करना था, मोलरता मोलरता निकालनी थी। इसमें सिर्फ एक ही चीज़ था, एथिलीन ग्लाइकोल का द्रव्यमान निकाल दिया था, उसका हमने विलय मान ली, वो है ही है, जल की मात्रा द्रव्यमान उसका कितना 200 ग्राम दिया था, उस एक हज़ार से डिवाइड करके केजी में कर लिया। उसके बाद मोलरता निकाल ली, मोलरता निकाल ली, कुछ भी नहीं किया, ठीक है। घनत्व दिया था द्रव्यमान बटे आयतन, और द्रव्यमान क्या होगा विलयन का, टोटल विलय प्लस विलायक क्या होता है, विलयन बनाते हैं ना, तो विलयन का द्रव्यमान क्या हो जाएगा, टोटल दोनों को जोड़ दो, ये आ गया विलयन का पूरा द्रव्यमान, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है कि एक पेयजल का नमूना क्लोरोफॉर्म से कैसर जन कैसरजन्य समझे जाने की सीमा तक बहुत अधिक संदूषित है, इसे संदूषण की सीमा पंद्रह पीपीएम द्रव्यमान में, तो पंद्रह पीपीएम ये था ना, क्या है ये, पार्ट्स पर मिलियन है ना, ये पढ़ाया था मैंने। ये ऐसी सांद्रता होती है कि जिसमें हम क्या करते हैं, विलेय को, विलेय की जो सांद्रता होती है, विलेय की जो मात्रा होती है वो बहुत ही नगण्य होती है इसके कंपेरिजन में, ठीक है। टेन की पावर सिक्स होता है, ठीक है। तो जब इसको हम करते हैं तो कैसे करते हैं देखो, तो पहला क्वेश्चन कह रहा है कि इसे द्रव्यमान प्रतिशत में व्यक्त कीजिए, ठीक है। किसको, क्लोरोफॉर्म को, सी एच सी एल थ्री, इसको हमें द्रव्यमान प्रतिशत, इसका द्रव्यमान प्रतिशत, तो द्रव्यमान प्रतिशत क्या होता है बच्चों, तो क्लोरोफॉर्म सी एच सी एल थ्री का द्रव्यमान डिवाइड बाय विलयन का द्रव्यमान, ठीक है, विलयन का द्रव्यमान इंटू हंड्रेड, यही होता है, ठीक है। अब ये बताओ, जब ये होता है तो सी एच सी एल थ्री का द्रव्यमान डिवाइड बाय विलयन का द्रव्यमान, अब सी एच सी एल थ्री का द्रव्यमान क्या होता है पता है, तो सी एच सी एल थ्री का द्रव्यमान देखो, यहाँ पे आपका सी एच सी एल थ्री का द्रव्यमान डिवाइड बाय विलयन का द्रव्यमान गुणे सौ, ठीक है। अब ये बताओ पंद्रह पी पी एम क्लोरोफॉर्म कह रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो गया, पंद्रह ग्राम, पंद्रह ग्राम क्लोरोफॉर्म में कितना विलयन है, टेन की पावर सिक्स, ठीक है, इंटू हंड्रेड। ये पीपीएम का मतलब समझ में आया, टेन की पावर सिक्स, ठीक है। तो पंद्रह पीपीएम का मतलब है पंद्रह ग्राम बटे टेन की पावर सिक्स इंटू हंड्रेड, ये हो गया, ठीक है। अब ये बताओ, जब इसको सॉल्व करोगे तो फिफ्टीन इंटू टेन की पावर ये माइनस फोर हो जाएगा, और जब इसको करोगे तो वन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, ये आ गया। ये आपके आ गया क्लोरोफॉर्म का परसेंटेज, ये परसेंटेज हो गया। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है इसमें, कह रहा है कि जल के नमूने में क्लोरोफॉर्म की मोललता ज्ञात करना है। अब क्लोरोफॉर्म की विलयन की मोललता कैसे ज्ञात करोगे, देखो अब विलयन की मोललता तो हो जाएगा इसमें क्लोरोफॉर्म का मोल, तो सी एस सी एल थ्री के मोल क्या हो जाएंगे, मात्रा, मात्रा कितनी आई है, मात्रा कितनी आई बच्चों, फिफ्टीन, ये है। अब उसके बाद क्लोरोफॉर्म का द्रव्यमान डिवाइड बाई उसका मोलर मास कितना हो जाएगा, मोलर मास कितना होता है बच्चों, इसका जब मोलर मास निकालोगे तो कितना होगा, एक सौ उन्नीस दशमलव पाँच डिवाइड बाई, अब मोललता निकालनी है तो मोललता के लिए हो जाएगा विलायक का, तो विलायक कितना है, टेन की power six divide by one thousand से कर दोगे, के जी में करना है। तो जब इसको सॉल्व करोगे तो कुल मिला के one point two five into ten की पावर माइनस फोर मोलल, ठीक है, ये आपका विलय की मोललता है क्लोरोफॉर्म की, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया। देखो कुछ नहीं, उसमें कह रहा है कि आपका 15 ppm दिया है, 15 ppm chloroform, ठीक है। तो उसका क्लोरोफॉर्म का मतलब हुआ कि 15 ppm का मतलब हुआ कि उसमें 10 की पावर 6 से हमें विलयन का द्रव्यमान जो है 10 की पावर 6 मानना पड़ेगा, ठीक है। विलयन विलय प्लस जो बिल, आपका विलायक होगा वो 10 की पावर 6 होगा, ठीक है। तो यहाँ विलयन का द्रव्यमान कितना 10 की पावर 6 हो गया, 15 बटे ये विलयन की मोललता देखो सेम विलय के मोल, मोललता क्या होती है, विलय के मोल डिवाइड बाई विलायक का द्रव्यमान केजी में, तो बस हो गया, वही कर दिया, ठीक है। दसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एल्कोहल एवं जल के एक विलयन में आणविक अन्योन्य क्रियाएं की क्या भूमिका है। तो इसमें देखो जब आपका इसमें एल्कोहल और जल होता है, ठीक है, जब एल्कोहल और जल लेंगे तो इसकी जब आप अन्योन्य क्रियाएं होती हैं तो जो अन्योन्य क्रियाएं होती हैं उसमें जो हाइड्रोजन आबंध के कारण क्या होता है, इसमें जब हाइड्रोजन जब इनकी क्रियाएं होती हैं तो हाइड्रोजन आबंध क्या होते हैं, पहले से होते हैं, और जब हाइड्रोजन आबंध बनते हैं तो आपके जो आपके पुरा, पुराने हाइड्रोजन आबंध होते हैं और जो नए वाले हों बनेंगे तो वो क्या करेंगे, जो उससे जो पुराने वाले होते हैं हाइड्रोजन आबंध वो क्या होते हैं, जो आपके नए बन रहे हैं, तो जो पुराने वाले होते हैं वो क्या होते हैं, स्ट्रांग होते हैं, प्रबल होते हैं, किससे, जो नए बनने वाले से। तो नए बनने वाले क्या होते हैं, दुर्बल होते हैं। उससे क्या होगा कि आपके जो इसमें अन्योन्य क्रियाएं हो रही हैं इसका वाष्पदाब राउल्ट के नियम के अनुसार क्या हो जाएगा, इसका जो आपका वो विचलन होगा वो धनात्मक विचलन होगा। धनात्मक विचलन में क्या होता है, वाष्पदाब बढ़ जाता है, ठीक है, वाष्पदाब बढ़ने से राउल्ट के नियम के अनुसार तो वाष्पदाब बढ़ जाता है, उससे क्या हो जाएगा, ये आपका ये जो आपका कंपाउंड होगा वो क्या हो जाएगा, क्वथनांक, उससे क्या क्वथनांक क्या हो जाएगा, घट जाएगा आपका, ठीक है। ये सिंपल सा, ठीक है। वाष्पदाब बढ़ेगा तो क्वथनांक ऑब्वियसली क्या बात है, ठीक है, वाष्पदाब बढ़ने से क्या होता है, क्वथनांक घटता है, ठीक है। अब देखो ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन क्या है, ताप बढ़ाने पर गैसों की द्रवों में विलेयता में हमेशा कमी आने की प्रवृत्ति क्या होती है, क्यों होती है। देखो सीधी सी बात है, जब आपका गैस प्लस द्रव, गैस प्लस द्रव लेते हो, ठीक है, तो ये एक विलेय बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जब विलेय बनेगा तो यहाँ पे डेल्टा एच जो होगा वो क्या होगा, निगेटिव होगा, ठीक है, ये निगेटिव होगा। तो क्या देखो क्या होता है, जब गैस और द्रव, इसमें क्या होता है कि जब गैस और द्रव में साम्य अवस्था की स्थिति होती है तो इसमें क्या होता है, इसका वाष्प दाब क्या होता है, कम हो जाता है, ठीक है, हमेशा याद रखना। तो इसमें क्या हो जाता है, कमी आ जाती है, ठीक है।
तो इसके बाद हम बारहवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बारहवां नंबर बोल रहा है हेनरी का नियम तथा इसके कुछ महत्वपूर्ण अनुप्रयोग लिखिए, ठीक है। हमने हेनरी का नियम पढ़ा था। हेनरी का नियम देखो, बारहवां नंबर क्वेश्चन है बच्चों, ये था ग्यारहवां, अब बारहवां। बारहवां कह रहा है हेनरी का नियम क्या कहता है कि जो आपका आंशिक दाब होता है, क्या होता है बच्चों, आंशिक दाब वो किसके समानुपाती होता है, मोल अंश के। तो जो आंशिक दाब होगा आपका के एच इंटू एक्स हो जाएगा, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, हेनरी स्थिरांक, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आंशिक दाब किसके समानुपाती होता है, मोल अंश के। ये आपका हेनरी का नियम हो गया। उसके बाद इसके अनुप्रयोग, जैसे जैसे अनुप्रयोग इसके बताया था मैंने कि जब आप पहाड़ों में चढ़ते हो तो वाष्प दाब क्या होता है, कम होने लगता है, जिससे कि आपको ऑक्सीजन लेने में मतलब थोड़ा सा अनकंफर्टेबल महसूस होता है। तो उससे क्या होता है कि आपके नसों में जो आपका ब्लड का सर्कुलेशन क्या होता है, कम होने लगता है, ठीक है। उससे जो आपके हार्ट होते हैं वो आपके फेल हो सकते हैं, ठीक है, उससे आदमी की डेथ हो जाती है। और जैसे समुद्र में गोताखोर होते हैं, ठीक है, वो जाते हैं, जैसे समुद्र में गोताखोर जैसे जाते हैं तो वो क्या करते हैं, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और उसमें एक गैस और होती है, मैंने बताई थी हीलियम गैस। तो ये तीनों गैसों का मिश्रण से सिलेंडर लेके जाते हैं, ठीक है। तो उससे क्या होता है कि जो ये हीलियम होती है, हीलियम क्या होती है, ये नाइट्रोजन की मात्रा को थोड़ा सा क्या कर देती है, बैलेंस कर देती है, ठीक है। जिससे क्या होता है कि हमारे नसों में जो नाइट्रोजन का जो नाइट्रोजन की मात्रा होती है वो अधिक नहीं होने पाती है, जिससे कि गोताखोर आराम से ऊपर आ जाते हैं, ठीक है। अगर हम हीलियम यहाँ से हीलियम अलग कर लें, हीलियम की मात्रा कम कर देंगे तो क्या होता है, उसमें नाइट्रोजन हमारे ब्लड में मिल जाएगा और उससे हमारा जो हमारा जो ब्लड प्रेशर होगा वो बढ़ने लगेगा और हमारी नस फट जाएगी, उससे डेथ हो जाती है, ठीक है। तो ये हम हमने कुछ इसके अनुप्रयोग बताए थे, ठीक है। इसके बाद तेरहवां नंबर क्वेश्चन देखिए बच्चों, तेरहवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि six point five six ten power minus gram ethane युक्त एक संतृप्त विलयन है, ठीक है। इसमें एथेन का आंशिक दाब दिया है एक बार, यदि विलयन में इतना एथेन हो तो गैस का आंशिक दाब क्या होगा, ठीक है। देखो इसमें बच्चों गैस का द्रव्यमान दिया है पहले, ठीक है। विलयन में विलय गैस का द्रव्यमान कितना दिया है, देखो कितना दिया है बच्चों इसमें six point five six ten की पावर माइनस थ्री ग्राम, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे किसके बराबर है, ये एक बार के बराबर है। यहाँ पे दोनों को भाग दे दिया इन्होंने, हम्म तो यहाँ पे देखो दिया है एथेन युक्त एक संतृप्त विलयन है, एथेन का आंशिक दाब इतना दिया है, और यदि विलयन में इतना एथेन हो तो गैस का आंशिक दाब क्या होगा। सिंपल है, देखो मैंने बताया जो आपका विलेय का द्रव्यमान होगा वो आंशिक दाब के समानुपाती होता है, ठीक है। विलयन में विलेय गैस का द्रव्यमान एम आंशिक दाब के समानुपाती होता है, ठीक है। देखो क्वेश्चन नंबर तेरह, वो कह रहा है बच्चों की six point five six ten power minus three gram ethane युक्त एक संतृप्त विलयन है, ठीक है। तो हेनरी के नियम अनुसार क्या है, जो यहाँ पे गैस का द्रव्यमान होगा वो किसके समानुपाती होगा, आंशिक दाब के। तो यहाँ पे दिया है एक बार, एक बार किसके बराबर है, six point five six into ten की पावर माइनस थ्री दिया है ये इतना ग्राम। तो ये एक दूसरे के क्या है, समानुपाती है, ये कह लो इक्वल कह लो। जब इक्वल करोगे तो यहाँ पे कुछ कांस्टेंट रख लो के, ठीक है। इसके बाद कह रहा है कि अगर एथेन को मिलाएंगे तो एथेन का द्रव्यमान दिया है, ये किसका था, ये था आपका एक संतृप्त विलयन था एथेन का। अब इसके बाद एथेन को विलयन में अगर इतना ग्राम हो तो ये बताओ, जब एथेन कितना है फाइव इंटू टेन की पावर माइनस टू, तो इसका किसके बराबर हो जाएगा, मान लो इसको वाई के बराबर है, यहाँ पे के ही रहने दो। अब ये बताओ बच्चों, अब इन दोनों को क्या करोगे, डिवाइड कर दो, के से के कट जाएगा, तो यहाँ से y की वैल्यू क्या आएगी, जो y आएगा वो कितना आ जाएगा आपका सेवन पॉइंट सिक्स टू बार। ये आपका तेरह नंबर क्वेश्चन हो गया, ठीक है। सिंपल है, जो उसका एक बार दिया है आंशिक दाब वो किसके समानुपाती होता है, आपके जो द्रव्यमान होता है विलय का, ठीक है, उसके समानुपाती कर देंगे, उसके इक्वल कर देंगे और दोनों को डिवाइड कर देंगे, उससे दाब आ जाएगा ये वाला, ठीक है, ठीक है। नंबर पंद्रह नंबर कह रहा है विलायक के सामान्य क्वथनांक पर, क्वथनांक क्या है समान, एक अवाष्पशील विलय के दो परसेंट जलीय विलयन का, यहाँ पे देखिए क्वथनांक पर एक अवाष्पशील विलय के दो परसेंट जलीय विलयन का वाष्प दाब इतना है, तो विलय का मोलर द्रव्यमान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे आपका ये किसका सवाल हो गया, आपेक्षिक अवनमन का, वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन, ठीक है, ये आपका हो गया वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन, ठीक है। तो यहाँ पे जो आप आपेक्षिक अवनमन का फॉर्मूला लगाएंगे, P A naught minus P solution divide by P A naught equal to N B upon N A, ठीक है। यहाँ पे N B upon N A क्या है, मोल, ठीक है, क्रमशः किसके, यहाँ पे बी के हैं और ए के हैं, ठीक है, मतलब विलायक का और विलय का, ठीक है। तो यहाँ पे एन बी क्या है, मोल, मोल क्या होती है, मात्रा बटे मोलर द्रव्यमान। तो यहाँ पे एन बी का जो मात्रा होगी W B divide by molar द्रव्यमान कितना होगा, एम बी इंटू यहाँ पे देखो एन ए, एन ए क्या है, विलायक के मोल, विलायक के मोल क्या होते हैं, ये विलायक के मोल जब निकालोगे तो यहाँ पे होगा विलय के विलायक का मा-, मात्रा या द्रव्यमान, ठीक है, डिवाइड बाई उसका मोलर द्रव्यमान, ठीक है। अब ये बताइए यहाँ पे पी ए नॉट कितना दिया है, आपका पी ए नॉट क्या होगा, आपका जो आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है ना, वायुमंडलीय दाब, वो कितना होता है 1.013, ठीक है, माइनस ये कितना दिया है, प्रेशर दिया है इसमें, सो जो विलयन का प्रेशर कितना दिया है इसमें 1.004 वो दिया है, ठीक है। इसके बाद ये सेम हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे देखो डब्ल्यू बी कितना दिया है, डब्ल्यू बी दिया है आपका विलेय का जो आपका द्रव्यमान है दो परसेंट जलीय विलयन, तो इसका मतलब क्या है दो ग्राम आपका विलेय का द्रव्यमान इंटू एट्टीन कितना है, एट्टीन किसका है, वाटर का, ठीक है। और इसमें ये बताओ जब विलेय कितना है दो, दो ग्राम, तो उसमें विलायक कितना होगा अंठानवे ग्राम, तो यहाँ पे विलायक का कितना है अंठानवे, ठीक है। और यहाँ पे एम बी निकालना है हमको, मोलर द्रव्यमान ऑफ बी, ठीक है। यहाँ पे विलेय का हमें मोलर द्रव्यमान कैलकुलेट करना है, तो यहाँ से आप एम बी कैलकुलेट कर लोगे, कितना आएगा 41.35 ग्राम पर मोल, ठीक है। अब इसके बाद 15 नंबर के बाद 16 नंबर, 15 नंबर समझ में आ गया। इसके बाद देखो 16 नंबर क्या कह रहा है, 16 नंबर कह रहा है बच्चों कि हेप्टेन एवं ऑक्टेन एक आदर्श विलयन बनाते हैं, ठीक है, आदर्श विलयन बनाते हैं, ठीक है। चलो इसके बाद हेप्टेन और ऑक्टेन, ठीक है, याद रखना क्या बोल रहा है, हेप्टेन भी है और ऑक्टेन भी है। हेप्टेन होता है आपका सी सेवन, तो ये कितना हो जाएगा एच सिक्सटीन, और आपका ऑक्टेन कितना होता है सी एट एट और एच एट्टीन, ठीक है। ये होते हैं फॉर्मूला, ये होता है हेप्टेन का, ये होता है ऑक्टेन का, ठीक है, दोनों को नोट कर लीजिए। तो ये देखो कह रहा है कि हेप्टेन और ऑक्टेन एक आदर्श विलयन बनाते हैं जिसमें तीन सौ बहत्तर केल्विन पर दोनों द्रव्य घटकों के वाष्पदाब क्रमशः एक सौ पाँच दशमलव दो किलो पास्कल है, ठीक है, और 46.8 किलो पास्कल है, दोनों के वाष्पदाब भी दिए हैं। इसके बाद 26 ग्राम हेप्टेन और 35 ग्राम ऑक्टेन के मिश्रण का वाष्पदाब क्या होगा। देखो बच्चों क्वेश्चन समझ में आ गया। देखो तो क्या कैसे करोगे, देखो सबसे पहले ऑक्टेन और हेप्टेन के मोलों की संख्या निकाल लो, एन ए एन बी निकाल लो, तो हमने निकाल लिए। एन ए निकालोगे तो क्या हो जाएगा, द्रव्यमान बटे मोलर द्रव्यमान, दोनों का द्रव्यमान दिया है, मोलर द्रव्यमान निकाल लोगे, मोलर द्रव्यमान एक सौ चौदह आएगा ऑक्टेन का, तो जब इससे मोल आ जाएंगे, दोनों के मोल निकाल लिए, ठीक है। अब दोनों के जहाँ मोल आ गए, इसके बाद क्या करना है, हमें मोल अंश निकाल लेना है। अब दोनों के मोल अंश कैसे निकाल लोगे कि जो एक्स ए होगा वो एक्स ए के mole divide by total mole, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे हेप्टेन और जब ऑक्टेन के दोनों के मोल अंश निकाल लिए, उसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पे इनका आपका शुद्ध, शुद्ध दाब का प्रेशर निकालना है, ठीक है। P A naught P B naught, P A naught क्या हो जाएगा आपका 46.8 किलो पास्कल और पी बी नॉट एक सौ पाँच दशमलव दो किलो पास्कल, ये आपको गिवन है, ठीक है। देखो आपको उसमें विलयन में आपको तो गिवन है, कह रहा है कि इनका जो द-, दोनों द्रव घटकों के वाष्प दाब क्रमशः कितना दिया है एक सौ पाँच दशमलव दो और एक सौ छियालीस दशमलव आठ किलो पास्कल। तो ये आपको दिया है, गिवन है, ठीक है। तो P A naught P B naught question में गिवन है। अब ये बताओ बच्चों, जब ये गिवन है, इसके बाद हमें मोल अंश पता चल गए, तो हम क्या निकाल लेंगे यहाँ से, आंशिक दाब जो हमें निकालना है, ठीक है। हमें क्या निकालना है, दोनों का मिश्रण का वाष्प दाब निकालना है। लेकिन अभी हम क्या निकालेंगे, अलग, विलेय का वाष्प दाब और विलयन का, मतलब विलायक का, ठीक है। तो विलेय और विलायक के आ गए, उसके बाद विलायक और विलेय का आ गया। तो ये बताओ, जब दोनों के वाष्प दाब आ गए, तो जब वाष्प दाब आ गए तो दोनों को क्या कर देंगे हम लोग, जोड़ देंगे, तो क्या किसका आ जाएगा, मिश्रण का, टोटल विलयन का, ठीक है। तो दोनों को जब वाष्प दाब जोड़ देंगे तो आपका आ जाएगा मिश्रण का, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत, ठीक है, समझ में आ गया। इसके बाद सत्रह नंबर क्वेश्चन देखो, सत्रह नंबर क्वेश्चन बच्चों क्या कह रहा है, सत्रह नंबर का क्वेश्चन कह रहा है बच्चों, देखो ये नोट करते जाओ, ठीक है। सोलह नंबर ये हो गया। उसके बाद सत्रह नंबर क्वेश्चन देखो बच्चों क्या कह रहा है कि तीन सौ, तीन सौ केल्विन पर जल का वाष्प दाब कितना है, बारह दशमलव तीन किलो पास्कल, ठीक है। तीन सौ केल्विन पर जल का वाष्प दाब कितना दिया है, बारह दशमलव तीन किलो पास्कल। इसमें बने अवाष्पशील विलेय के, अवाष्पशील विलेय मतलब समझ गए, ठोस। इसके बाद एक मोलल विलयन का वाष्प दाब ज्ञात कीजिए। अब ये बताओ बच्चों, यहाँ पे एक मोलल विलयन का वाष्प दाब ज्ञात करना है, तो एक मोलल का मतलब क्या हो गया कि एक ग्राम विलेय होगा और एक हज़ार ग्राम आपका यहाँ पे आपका जल होगा, ठीक है। तो ये बताओ, एक मोल जब विलेय का एक मोल एक हज़ार ग्राम जल में घुलेगा, एक एम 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 का मतलब क्या हो गया, वन मोलल का मतलब क्या होता है, एक विलेय का एक ग्राम एक हज़ार ग्राम जल में घुलेगा, ठीक है, घुला। तो ये मान के चलो यहाँ पे विलेय की मोलों की संख्या क्या आ जाएगी, एन बी, विलेय की मोलों की संख्या एक मोल, ठीक है। क्यों? क्योंकि वहां पे दिया है, क्वेश्चन में दिया है वन मोलल विलयन, एक स्मॉल एम, इसको मोलल भी कहते हैं, विलयन ये दिया है। तो इसका मतलब क्या होता है पता है, इसका मीन्स होता है कि विलेय के मोलों की संख्या जो होगी वो कितनी होगी, वन मोल, ठीक है। कितने में, एक हज़ार ग्राम जल में, ठीक है। जल के कितने हो जाएंगे, एक हज़ार ग्राम आपका जल है, तो इसके मोल कितने हो जाएंगे, मात्रा कितनी, एक हज़ार ग्राम, और अठारह कितना है इसका मोलर मास। तो इसको जब डिवाइड करोगे 55.55 मोल, ये आ गए आपके जल के मोल। तो ये दोनों के मोल आ गए, विलेय और विलायक आ गए, ठीक है। अब विलेय और विलायक पता चल गया तो इनके मोल अंश निकाल लोगे, और दोनों के मोल अंश आ जाएंगे। उसके बाद क्या करोगे, विलयन का वाष्प दाब निकाल लोगे। कैसे निकालोगे, अभी मैंने बताया था पिछले क्वेश्चन में, ये ये पी ए पी बी, ठीक है। अब दोनों को यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना, यहाँ पे जल का वाष्प दाब दिया है, तो इसका मतलब हमें क्या निकालना है यहाँ पे, पी ए।
ठीक है, जल का वाष्प दाब दिया है तो इसका मतलब क्या है, विलायक का वाष्प दाब दिया है। इसका मतलब यहाँ पे है कि आपका जो विलयन का वाष्प दाब निकालोगे तो विलायक का ही जो होगा वही विलयन का होगा, ठीक है। ये आपका वो केस है, जब आप अवाष्पशील इसमें मिलाते हैं विलय तो क्या होता है, जो एक्चुअल में वाष्प दाब होता है वो किसका होता है, विलायक का होता है, तो वहाँ विलय का कोई इफेक्ट पड़ता नहीं है, ठीक है। तो वही चीज़ है। तो पी ए कितना हो जाएगा, P A naught X A, जो आपका विलायक का वाष्प दाब होगा वही आपका विलयन का वाष्प दाब होगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे P A naught X A हो जाएगा, और पी ए नॉट कितना दिया है, क्वेश्चन में दिया है ट्वेल्व पॉइंट थ्री इंटू आपका एक्स ए कितना आया है, एक्स ए आ गया, ठीक है। इसके बाद यहाँ से आप कैलकुलेट कर लोगे पास्कल में, तो इसमें कोई दिक्कत, ठीक है, क्लियर है। उसके बाद देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन, अठारह नंबर क्वेश्चन बच्चों क्या कह रहा है कि 114 ग्राम ऑक्टेन में किसी अवाष्पशील विलय, ठीक है, क्या कह रहा है, 114 ग्राम ऑक्टेन, ऑक्टेन है, ठीक है, उसमें किसी अवाष्पशील विलय, उसका मोलर द्रव्यमान 40 ग्राम पर मोल है, कि कितनी मात्रा घोली जाए कि ऑक्टेन का वाष्प दाब घटकर मूल का 80 परसेंट रह जाए, ठीक है। देखो क्वेश्चन देखो बहुत अच्छा है लेकिन सिंपल भी है। तो इसमें ये बताओ वाष्प दाब में क्या होगा यहाँ पे, आपेक्षिक अवनमन, क्योंकि यहाँ पे क्या है, जब आप आपेक्षिक अवनमन कब होता है, वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन कब होता है, जब आप उसमें विलायक, विलायक में विलय को, अवाष्पशील विलय को मिलाते हो तो उसका वाष्प दाब क्या हो जाता है, कम हो जाता है, ठीक है। तो जो कम होता है वाष्प दाब तो उसमें आपेक्षिक अवनमन हो जाता है। तो आपेक्षिक अवनमन कितना होता है, P A naught minus P S divide by P A naught equal to X B, ठीक है, मोल फ्रैक्शन ऑफ या मोल अंश किसके, विलय के, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये फॉर्मूला लगेगा X P A naught minus P S P A naught equal to X B, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक्स बी क्या होता है, मोल अंश क्या होता है, N B divide by N A plus N B. तो एन बी अगर गिवन नहीं है तो मात्रा, मात्रा और मोलर मास में कन्वर्ट कर लेंगे। तो यहाँ से देखो यहाँ पे P atmospheric P A naught कितना हो जाएगा, वन ए टी एम, ठीक है, वायुमंडलीय दाब। उसके बाद सॉल्यूशन का कितना हो जाएगा, कितना दिया है अस्सी परसेंट, क्या कह रहा है देखो, मूल का अस्सी परसेंट रह जाता है, मतलब ऑक्टेन का वाष्प दाब कितना हो जाता है, अस्सी परसेंट कम हो जाता है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट एट ए टी एम कितना हो गया सॉल्यूशन का, ठीक है, विलयन का। अब ये बताओ एम ए कितना है, एक सौ चौदह ग्राम पर मोल, ठीक है, समझ गए। एम ए यहाँ पे ऑक्टेन का कितना हो जाएगा, एक सौ चौदह, और डब्ल्यू ए कितना दिया है, एक सौ चौदह ग्राम इसका, ठीक है, एक सौ चौदह ग्राम ऑक्टेन दिया है, ठीक है, उसकी मात्रा दी है डब्ल्यू ए की, विलाय जो आपको विलायक है। और एम बी कितना है, चालीस ग्राम दिया है, डब्ल्यू बी निकालना है, यहाँ इस फॉर्मूले में पुट कर दो, ठीक है। अब इस फॉर्मूले में पुट करोगे तो ये आएगा डब्ल्यू बी बाई डब्ल्यू, यहाँ से डब्ल्यू बी आएगा दस, डब्ल्यू बी कितना आ जाएगा दस, ठीक है, ये आपका आएगा डब्ल्यू बी आएगा दस ग्राम, ठीक है। अठारह तक कंप्लीट हो गया, ठीक है। और इसमें देखो कैसे करना है, एक विलयन जिसे एक अवाष्पशील ठोस के तीस ग्राम को नब्बे ग्राम जल में विलीन करके, देखो क्या कह रहा है, एक विलयन है जिसे एक अवाष्पशील ठोस के तीस ग्राम को, अवाष्पशील ठोस का तीस ग्राम को नब्बे ग्राम जल में विलीन करके बनाया गया है, ठीक है, एक विलयन। उसका दो दो सौ अंठानवे केल्विन पर वाष्प दाब कितना है, 2.8 किलो पास्कल है, ठीक है। अगर विलयन में 18 ग्राम जल और मिलाया जाता है तो जिससे नया वाष्प दाब कितना हो जाता है, 2.9 किलो पास्कल। तो निम्नलिखित की गणना करो, पहले विलेय के मोलर द्रव्यमान निकालना है, उसके बाद इतने ताप पर 298 केल्विन पर जल का वाष्प दाब निकालना है। सिंपल है, ठीक है। इसमें दो कंडीशन है। पहला देखो कह रहा है कि जब उसका जब स्टार्टिंग था तब उसका हमने एन बी, ठीक है, कितना था, थर्टी, थर्टी ग्राम को मिलाया किसमें, 90 ग्राम में, तो थर्टी अपॉन एम। तो उसके बाद एन ए कितना हो गया, हमें उसका मोलर मास नहीं मालूम है, ठीक है, हमें विलेय मालूम है, अब ये नहीं मालूम कौन सा विलेय है, ठीक है, अवाष्पशील कोई ठो विलेय है, ठीक है, थर्टी उसका हमें क्या मालूम है, द्रव्यमान मालूम है, ठीक है, और मोलर मास नहीं मालूम है, ठीक है, तो थर्टी अपॉन एम हो गया, ठीक है। इस, इसके बाद विलायक का, विलायक तो हमें मालूम है 90 ग्राम जल है, तो N A ninety divide by eighteen, ठीक है, मोलर द्रव्यमान कितना हो जल का, 18, तो यहाँ से जब कैलकुलेट करोगे तो 5 मोल आएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे मोल अंश निकालोगे, ठीक है, मोल अंश किसका निकालोगे, ए का, ठीक है। अब मोल अंश जैसे निकालोगे यहाँ पे, तो जब मोल अंश निकालोगे ए का, तो देखो जब मोल अंश निकालेंगे हम लोग, तो यहाँ पे देखो बच्चों, जब मोल अंश निकालेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे एन ए के mole divide by N A के mole divide by N A plus N B, N B कितना है, थर्टी अपॉन एम, ठीक है। अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो M upon M plus six आएगा, ठीक है। उसके बाद अब ये बताओ विलयन का वाष्प दाब ये कितना दिया है, क्वेश्चन में गिवन है 2.8 किलो पास्कल, ठीक है, पीए दिया है, आंशिक दाब पीए वाष्प दाब, ठीक है, किसका, विलयन का। तो ये बताओ पीए क्या हो जाएगा, X A into P A naught, ठीक है। अब ये बताओ जब 2.8 दिया है, हमें इस शुद्ध वाष्प दाब नहीं दिया है, तो P A naught, P A naught ज्यों का तो रख देंगे। उसके बाद एक्स ए कितना आया, एक्स ए यहाँ से रख देंगे, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत, ठीक है, इसको समीकरण नंबर 1 दे दिया। इसके बाद सेम उसमें कह रहा है अगर, अगर उसमें हम जल की मात्रा को 18 ग्राम और बढ़ा दें, तो जल की मात्रा और बढ़ा दी उसने, मतलब जल की मात्रा उसी में और बढ़ा दें 18 ग्राम, तो ये बताओ एन बी कितना था, 30 ग्राम, ठीक है, विलेय 30 था, 30 बाई एम। अब जो एन ए होगा, विलायक जल होगा, वो कितना हो जाएगा, पहले 90 था, अब 18 ग्राम और बढ़ा दिया तो 90 प्लस 18 कितना, 108, ठीक है, 108 ग्राम डिवाइड बाई मोलर द्रव्यमान, उसका कितना है 18, ठीक है। तो इससे जब डिवाइड करोगे 6 मोल आएगा। तो ये बताओ एक्स से निकाल लोगे, यहाँ से मोल अंश निकाल लो जल का, जल का मोल अंश कितना आएगा, जल का मोल अंश आएगा जल के mole divide by total mole. तो यहाँ से आपका ये जब इसको सॉल्व करोगे तो M upon M plus five, ठीक है, ये आपका समीकरण नंबर 2 हो गया, ठीक है।
उसके बाद यहाँ से पी ए निकाल लो, ठीक है, विलयन का वाष्प दाब क्या हो जाएगा, 2.9 दिया है, इसमें वाष्प दाब दिया है, ठीक है। जब 18 ग्राम उसने बढ़ा दिया जल का मात्रा को तो उसका जो वाष्प दाब हो गया 2.9 किलो पास्कल, ठीक है। अब पी ए क्या हो जाएगा आपका, जो आपका विलयन का वाष्प दाब होगा वो कितना हो जाएगा, P A naught into X A, ठीक है। अब पी ए नॉट कितना है, टू पॉइंट, पी ए कितना है अपना 2.9 किलो पास्कल, और पी ए नॉट हमें मालूम नहीं है इस क्योंकि शुद्ध पदार्थ का वाष्प दाब है वो मालूम नहीं है। अब m upon M plus five, ठीक है। अब ये बताओ, ये यहाँ का समीकरण नंबर दो हो गया। अब समीकरण नंबर एक और समीकरण नंबर दो को हम क्या करेंगे, आपस में डिवाइड कर देंगे। अब जब डिवाइड करेंगे तो डिवाइड करने पर यहाँ से m की वैल्यू कितनी आएगी, 23 ग्राम पर मोल, ठीक है। ये आप यही निकालना था आपका पहला क्वेश्चन ये था, पहला उन्नीसवें का जो पहला कह रहा था कि उसका मोलर द्रव्यमान कैलकुलेट करिए, तो इस प्रकार से मोलर द्रव्यमान कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, ओके। तो ये आपका किसका आ गया, विलेय का, विलेय का मोलर द्रव्यमान कितना है, 23, ठीक है। इसके बाद दूसरा नंबर देखो, दूसरा नंबर में कह रहा है बच्चों कि उस ताप में, उस टेम्परेचर में क्या ज्ञात करना है हमें, जल का वाष्प दाब। देखो अब ये बताओ उसी टेम्परेचर पर हमें जल का वाष्प दाब ज्ञात करना है, तो ये बताओ पी ए कितना हो जाएगा, पी ए नॉट एक्स से, ठीक है। अब टू पॉइंट एक एट कितना है, कोई भी एक से हम निकाल सकते हैं यहाँ से, ठीक है, किसी भी एक वैल्यू में हम क्या निकाल लेंगे उसका पी ए नॉट. देखो पी ए नॉट यहाँ पे जल का वाष्प दाब क्या है, जो आपका जल है विलायक है, और विलायक क्या होता है, शुद्ध वाष्प दाब, ठीक है। जो आपका विलायक होता है, अवाष्पशील जो आपका विलेय होता है, उसके मिलाने से पहले क्या होता है, विलायक ही होता है। जो आपका बीकर होता है उसमें क्या होता है, विलायक, और विलायक क्या होता है, शुद्ध मात्रा होती है पहले, तो उसका वाष्प दाब क्या होगा, शुद्ध होगा पहले। तो जब वाष्प अवाष्पशील मिलाने से पहले, तो पहले कितना था, या किसी में किसी से निकाल लो तुम, पी ए किसी से, ये जो आप ये है, ये समीकरण नंबर एक में रख दो चाहे दो में रख दो, कहीं भी एम की वैल्यू पुट कर दो और 2.8 ले लो चाहे 2.9 ले लो, कहीं से भी निकालोगे तो एम की पी ए नॉट कितना आएगा, 3.53 किलो पास्कल, ठीक है। ये आ गया आपका जल का वाष्प दाब। अब इसके बाद 20 नंबर क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, 20 नंबर का, 20 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है बच्चों आपको, कह रहा है कि शक्कर के 5% जलीय विलयन का हिमांक 271 केल्विन है, यदि शुद्ध जल का हिमांक 273.15 केल्विन है तो ग्लूकोज के 5% जलीय विलयन के हिमांक की गणना कीजिए। देखिए सबसे पहली बात यहाँ पे हम शक्कर की बात करेंगे, ठीक है। सबसे पहले दिया है शक्कर का, ठीक है। तो 5% जलीय विलयन का मतलब है इसमें पाँच, पाँच ग्राम क्या है, इसमें आपका शक्कर की मात्रा है, जल में मिलाया जा रहा है। इसका मतलब विलेय की मात्रा कितनी है, यहाँ पे विलेय की मात्रा मैंने लिख दी शक्कर के लिए 5 ग्राम, और जल कितना होगा, जितना बचेगा 100 माइनस फाइव, नाइन्टी फाइव, ठीक है। अब ये बताओ यहाँ पे शक्कर का एम बी कितना हो जाएगा, मोलर मास 342, ठीक है। डेल्टा टी एफ कितना हो जाएगा 200, देखो पहले कितना था दो सौ जलीय विलयन कितना है, दो सौ तिहत्तर दशमलव वन फाइव, और कितना है उसके पास दो सौ इकहत्तर, ठीक है। तो जब दोनों को माइनस करोगे तो आ जाएगा आपका डेल्टा टी एफ, ठीक है, हिमांक का अवनमन, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे अब हिमांक का अवनमन का फॉर्मूला क्या होता है, delta T F K F W B upon M B W A, यही होता है, ठीक है। इसको समीकरण नंबर एक मान लो। यहाँ पे सारी वैल्यू पुट कर देना, ठीक है। उसके बाद यहाँ भी ग्लूकोज के लिए कह रहा है पाँच परसेंट हमें निकालना है, तो ग्लूकोज के लिए हमें डेल्टा टी एफ निकालना है, ठीक है, हिमांक का अवनमन। तो ये बताओ डब्ल्यू बी ग्लूकोज का पाँच ग्राम, ठीक है, विलय हो जाएगा, और जल क्या हो जाएगा आपका 95 ग्राम। उसके बाद एम बी कितना हो जाएगा ग्लूकोज का मोलर द्रव्यमान 180 ग्राम पर मोल, और डेल्टा टी एफ हमें निकालना है, ठीक है। तो दो निकाल लिया, ठीक है, यहाँ से डेल्टा टी एफ ये हो गया। इसको फिर क्या करेंगे, समीकरण नंबर दो को समीकरण एक से भाग देंगे, ठीक है। तो समीकरण नंबर दो को जब भाग देंगे हम किससे, समीकरण नंबर एक से, तो क्या आएगा यहाँ पे देखो, जब यहाँ पे समीकरण नंबर दो लिखोगे तो K F five into one eighty ninety five, ठीक है, ये रख दिया, इंटू यहाँ पे डेल्टा टी एफ ये वाला रख दिया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, हमें क्या निकालना है, डेल्टा टी एफ ये तो गिवन है, ठीक है, ये यहाँ पे आ गया, और इसके बाद डेल्टा टी एफ हमें निकालना है ये वाला, तो डेल्टा टी एफ यहाँ पे ऐसा कर लो, ये डेल्टा टी एफ वन कर लो, डेल्टा टी एफ टू कर दो, ठीक है, इस तरह ईजी रहेगा। तो डेल्टा टी एफ हमें कौन सा निकालना है, टू, ठीक है। तो डेल्टा टी एफ टू हमारा कितना आ जाएगा, जब इसको सॉल्व करोगे पूरा तो फोर पॉइंट जीरो एट फाइव। ये तो आपके डेल्टा टी एफ हिमांक का अवनमन आ गया, बट वो पाँच परसेंट ग्लूकोज विलयन के लिए हिमांक पूछ रहा है, हिमांक। तो हिमांक जब पूछता है तो हमने हमेशा बताया है कि जो एक जो आपका जलीय विलयन का होता है एक्चुअल कितना होता है हमारा जल का दो सौ तिहत्तर दशमलव वन फाइव टेम्परेचर, ठीक है। उसके बाद ये बताओ उसमें हम किस माइनस करेंगे कितना, फोर पॉइंट जीरो एट फाइव जो हमने निकाला है। तो जब इसको एक्चुअल से हम मतलब माइनस करेंगे तो हमारे पास जो आएगा हिमांक वो क्या आएगा, दो सौ उनहत्तर दशमलव जीरो सात केल्विन, ठीक है। ये हम पाँच परसेंट ग्लूकोज विलयन के लिए हिमांक हम यूज करेंगे, ये वाला दो सौ उनहत्तर दशमलव जीरो सात केल्विन। इक्कीसवां नंबर क्या कहता है बच्चों, इक्कीसवां नंबर आपका है, कह रहा है कि दो तत्व हैं ए एवं बी, ठीक है, दो तत्व ले लिए उसने, ए और बी मिलकर क्या बनाते हैं, ए बी टू और ए बी फोर, ठीक है, ये यौगिक बना रहे हैं, ठीक है, दो यौगिक बनाते हैं, ठीक है, कौन कौन से, ए बी टू और ए बी फोर, ठीक है। उसमें कह रहा है कि 20 ग्राम बेंजीन में घोलने पर 1 ग्राम ए बी टू हिमांक को 2.3 केल्विन अव-, अवनमित करता है, हिमांक अवनमन, ठीक है। इसका मतलब क्या है, देखो समझो, 20 ग्राम बेंजीन में घोलने पर किसको, ए बी टू को, ठीक है, कितना ए बी टू है, 1 ग्राम, ठीक है। तो इसका मतलब ये समझो कि अगर यौगिक ए बी टू है और एक बेंजीन है, दो यौगिक हो गए, तो इसका मतलब बेंजीन क्या हो गया आपका, विलय हो गया, और विलायक बेंजीन क्या हो गया, विलायक, ठीक है, और ए बी टू क्या हो गया आपका, विलय हो गया, ठीक है। तो ये इतना समझ में आया। उसके बाद ये बताओ, पहला इसका कंडीशन सॉल्व करते हैं। कह रहा है, पहली कंडीशन कह रहा है कि हम यौगिक ए बी टू के लिए ले रहे हैं, ठीक है, ए बी टू के लिए, तो उसमें कह रहा है ट्वेंटी ग्राम बेंजीन में एक ग्राम ए बी टू घोला गया, ठीक है। तो ट्वेंटी ग्राम, ट्वेंटी ग्राम क्या दिया है आपका, डब्ल्यू ए, ठीक है, बेंजीन का, इसका मतलब ये क्या है, विलायक है, पहले से उपस्थित है। उसमें घोला किसको जा रहा है, W B A B two, एक ए बी टू यौगिक है, कुछ होगा पता नहीं, इसका हमें एम बी ज्ञात करना है, ठीक है। अब ये बताओ, इसका हमें डब्ल्यू बी कितना दिया है, वन ग्राम, ठीक है, गिवन है। उसके बाद डेल्टा टी एफ दिया है टू पॉइंट थ्री केल्विन, ठीक है, इसका जो हिमांक अवनमन है टू पॉइंट थ्री केल्विन ये दिया है। और इसके बाद के एफ कितना है, फाइव पॉइंट वन केल्विन दिया है, ठीक है। के एफ अवनमन स्थिरांक, मोलर और अवनमन स्थिरांक कितना दिया है, five point one kilo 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 kelvin KG पर मोल ये दिया है, ठीक है। इसके बाद ये आप इसको केजी है, इसको हम ग्राम में कन्वर्ट कर लेंगे तो एक हज़ार से गुणा कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे ये देखो, एम बी आपका इस यहाँ से फॉर्मूला होगा, एम बी का फॉर्मूला क्या होता है, K F W B divide by W A, ठीक है, इंटू डेल्टा टी एफ, यही होता है, ठीक है। फॉर्मूले याद होने चाहिए आपको, ठीक है। अगर फॉर्मूले याद नहीं है आपको बच्चे तो आपको ये क्वेश्चंस नहीं बनेंगे, और ये क्वेश्चन सारे आपके ये एग्जाम में हाईएस्ट नंबर देंगे आपको, ठीक है। आठ आठ नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये, ठीक है, ये इजी नहीं है, ठीक है। अगर आप इसमें थोड़ा सा स्टेप खा जाओगे तो आपको कभी ये क्वेश्चन आप सही नहीं कर पाओगे, ठीक है। इसलिए इसकी प्रैक्टिस भी करना है और समझना भी अच्छे से है, ठीक है। तो समझो, पहला स्टेप क्या था कि उसमें कह रहा है कि बेंजीन में 20 ग्राम बेंजीन में हम किसको यौगिक ए बी टू को एक ग्राम ए बी टू को मिला रहे हैं, ठीक है। तो हमने उसकी कंडीशन लिख ली पूरी, क्या क्या दिया है। उसके बाद हमने फॉर्मूला लगा दिया, यहाँ से हमने मोलर मास किसका निकाल लिया, हमने यौगिक ए बी टू के लिए, ठीक है, एम बी के लिए एम बी निकाल लिया, ठीक है, उसका मोलर द्रव्यमान। अब ये बताओ, इसके बाद यौगिक ए बी फोर में आए, उसमें क्या कह रहा है कि एक ग्राम ए बी फोर से, इसमें भी एक ग्राम ए बी फोर से वन पॉइंट थ्री केल्विन का अवनमन होता है, ठीक है। बीस ग्राम बेंजीन में अब ए बी फोर के लिए क्या होगा कि देखो डब्ल्यू बी क्या हो जाएगा आपका, विलय जो आपका ए बी फोर है उसके वन ग्राम बोला गया है, डब्ल्यू ए कितना होगा बीस ग्राम उतनी होगा। उसके बाद डेल्टा टी एफ कितना दिया है, वन पॉइंट थ्री के दिया है, ठीक है, और के एफ की वैल्यू वही सेम होगी। अब ये बताओ, यहाँ से एम बी निकाल लोगे, K F delta B W B divide by W A, ठीक है, W B divide by W A into delta T F, सब वैल्यू पुट करके आएगा one ninety six point one five, ये निकाल लिया। ये आ गया एम बी और ये एम बी, ये भी, ये किसके लिए है, ए बी टू के लिए और ये ए बी फोर के लिए, ठीक है, मोलर द्रव्यमान दोनों के आ गए। अब ये बताओ, हमें मोलर द्रव्यमान दोनों के आ गए, तो ये यौगिक के जो परमाणविक द्रव्यमान होंगे उनको हमने मान लिया ए के लिए कितना है स्मॉल ए और बी के लिए हो गया स्मॉल बी। तो ये बताओ इनको कैसे लिख सकते हो, small A plus two into small B, उनका जो परमाणु द्रव्यमान हमने स्मॉल ए और स्मॉल बी मान लिया, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा ए प्लस टू बी बराबर कितना, इनका जो पूरा परमाणु द्रव्यमान कितना आया है ये, ठीक है। तो ये कितना है एक सौ दस दशमलव एट सेवन ये, ठीक है, समीकरण नंबर एक। इसी प्रकार से ए प्लस फोर बी के लिए आ जाएगा, ए प्लस फोर बी ये कितना है ये, ठीक है। समीकरण नंबर एक और दो, समीकरण एक में से दो घटा दिया, ठीक है। जब हमने घटा दिया दोनों को तो हमें क्या मिला, हमें बी की वैल्यू यहाँ से मिल गई, ठीक है। और बी की वैल्यू जहाँ मिल गई तो हमने बी की वैल्यू किसी एक समीकरण में पुट कर दी, तो यहाँ से ए की वैल्यू मिल गई, ठीक है। और बी और ए क्या है, परमाणुविक द्रव्यमान, ठीक है। अब यहाँ पे कहीं रख दोगे, अब ए का परमाणु द्रव्यमान क्या आ गया, ए का परमाणु द्रव्यमान क्या हो जाएगा आपका 25.59, ठीक है। और बी का आपका क्या हो जाएगा परमाणु द्रव्यमान 42.64 ये, ठीक है। तो ए का आ गया आपका कितना इतना, और बी का कितना आ गया ये आ गया। तो यही पूछ रहा है क्वेश्चन में, ठीक है। समझ में आ गया बच्चों ये क्वेश्चन, ठीक है। दोनों के परमाणु द्रव्यमान की गणना करना है, हमने कर दी, ठीक है, ओके। अब इसके बाद 22 नंबर क्वेश्चन पढ़ो, देखो 22 का क्वेश्चन कह रहा है कि अगर 300 केल्विन पर 36 ग्राम प्रति लीटर सांद्रता वाले ग्लूकोज के विलयन का परासरण दाब, देखो कह रहा है 36 ग्राम प्रति लीटर सांद्रता वाले ग्लूकोज के विलयन का परासरण दाब दिया है कितना, 4.98। अब देखो परासरण दाब क्या होता है, pi equal to C R T, और सी को क्या लिख सकते हैं, ये क्या होती है मोलरता, तो W B mole upon volume, तो मोल को हम डब्ल्यू बी क्या लिख सकते हैं, मात्रा बटे मोलर द्रव्यमान, तो W B upon M B into V R T, ठीक है, समझ में आ गया। इसके बाद अब फर्स्ट विलयन के लिए देखो, पहले विलयन के लिए इसमें दिया है कि पहले विलयन का देख रहा है परासरण दाब कितना है 4.98, ठीक है। तो पहले विलयन के लिए परासरण दाब दिया है 4.98 और कितना है डब्ल्यू बी थर्टी सिक्स हो जाएगा और डिवाइड बाई वन एट्टी क्योंकि ग्लूकोज है, ठीक है। तो इसके लिए ग्लूकोज के विलयन का परासरण दाब दिया है, पहले ग्लूकोज का पूरा लिख देंगे, ठीक है। उसके लिए फिर इसके बाद है आपका इसी ताप पर विलयन का परासरण दाब कितना 1.52 कर दिया गया, ठीक है। इसके बाद 1.52 कर दिया गया, ठीक है। तो ये बताओ यहाँ से जब दूसरे विलयन का 1.52 कर दिया गया तो उसका डब्ल्यू बी और एम बी हमें मालूम नहीं है, ठीक है। तो हमने जो का तो लिख दिया। उसके बाद ये R T B R T B सब में सेम है, तो ये क्या हो जाएगा, कट जाएगा। जब इसको हम एक दूसरे से डिवाइड करेंगे, भाग जब समीकरण नंबर दो को एक से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, देखो ये होगा, तो W B by M B बचेगा, तो W B by M B ये आपके क्या हो जाएंगे, ये आपका होगा किसके मोल आ जाएंगे, ठीक है। ये आपके आएंगे मोल, हमें यही कैलकुलेट करना है। तो इसकी सांद्रता क्या होगी, तो इसकी सांद्रता क्या होगी, ठीक है, इसकी सांद्रता कितनी हो जाएगी, W B by M B ये, ठीक है।
तो यहाँ से आपका W B I M B कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा, ठीक है, मोल पर लीटर। अब ये बताइए, ये तो आ गया आपका सांद्रता। अब ये हो गया आपका बाईस नंबर क्वेश्चन, सिंपल था, दोनों एक का एक ग्लूकोज का परासरण दाब दिया था और किसी विलयन का पूछ रहा था, ठीक है, यहाँ सांद्रता आ गई। अब इसके बाद चौबीस, देखो तेईस नंबर क्वेश्चन है। तेईस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि निम्नलिखित युग्मों में उपस्थित सबसे महत्वपूर्ण अंतराणविक आकर्षण बलों का सुझाव दीजिए। नॉर्मल हेक्सेन, नॉर्मल ऑक्टेन में लंदन बल, ठीक है। आई टू और सी सी एल फोर में कौन सा होगा, लंदन बल, ठीक है। आई टू और सी सी एल फोर में कौन सा होगा, लंदन बल, ठीक है। उसके बाद ion N A C L O four H two O में कौन सा होगा, देखो N A C L O four क्या होगा, आयनिक, ठीक है, N A plus C L O four minus one, ठीक है। और एच टू ओ में क्या होता है, द्विध्रुव होता है, एच टू क्या होता है, द्विध्रुव बल होगा, क्योंकि ध्रुवी होते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे मेथनॉल और एसीटोन में देखो मेथनॉल क्या हो जाएगा, इसमें अंतराणविक हाइड्रोजन आबंध होगा, ठीक है। अंतराणविक हाइड्रोजन आबंध क्या हो, क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पे क्या होगा, मेथेनॉल और एसीटोन क्या करेंगे, आपस में हाइड्रोजन आबंध बनाएंगे, ठीक है, इसलिए इसको अंतराणविक बोलेंगे। और देखो एसिड, यहाँ पे एसी एसीटोनाइट्राइल C S three C N और acetone C three S six O, इसमें क्या होगा, द्विध्रुव द्विध्रुव बल होगा, ठीक है। कौन सा, द्विध्रुव द्विध्रुव बल होगा, ठीक है, दोनों ध्रुवी है ना, इसलिए द्विध्रुव द्विध्रुव बल होगा, ठीक है। अब ये बताओ, इसके बाद हम चौबीसवां नंबर देखते हैं। चौबीसवें में कह रहा है कि विलेय विलायक आकर्षण के आधार पर निम्नलिखित को नॉर्मल ऑक्टेन की विलेयता के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कीजिए, ठीक है। जैसे इसमें देखो, इसमें व्यवस्थित क्रम करना है, के सी एल दिया है, C S three O H दिया है, C S three C N दिया है, साइक्लोहेक्सेन दिया है, ठीक है। तो ये बताओ सबसे ज़्यादा इसकी सबसे ज़्यादा विलेयता किस नॉर्मल ऑक्टेन में, नॉर्मल ऑक्टेन है जो आपका, उसमें इसकी विलेयता बताना है सब में, तो नॉर्मल ऑक्टेन से कंपेयर करो के सी एल को। तो ये बताओ ये क्या है, आयनिक है, आयनिक है के प्लस सी एल माइनस, और नॉर्मल ऑक्टेन क्या है, ध्रुवी है। तो ये दोनों क्या होंगे आपस में, बहुत ही कम, मतलब जब ये देखो ये क्या है, आयनिक है, और वो क्या है, ध्रुवी है, ठीक है। तो ये क्या क्या करेंगे आपस में, बहुत ही कम, ठीक है, इनकी विलेयता बिल्कुल ना के बराबर होगी, एक ध्रुवी है एक आयन है, तो कहाँ से मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद सी एस थ्री ओ एच, अब C S three O H क्या होगा, नॉर्मल जो आपका ऑक्टेन है उससे क्या करेगा ये, देखो C S three O H hydrogen आबंध, जो आपका हाइड्रोजन आबंध क्या बनाएगा, इसमें हाइड्रोजन आबंध होना चाहिए, लेकिन क्या है ये नॉर्मल ऑक्टेन से उसकी वजह से नॉर्म इसके हाइड्रोजन आबंध में कमी आ जाएगी, ठीक है। तो जो आपका वो तो आपका अध्रुवी है और ये क्या हो जाएगा आपका ध्रुवी, तो इस ये क्या हो जाएंगे आपस में विलय नहीं हो पाएंगे जल्दी, ठीक है। इसके बाद C S three C N, अब इसमें क्या है, इसमें हाइड्रोजन आबंध सबसे ज़्यादा है, ठीक है। अब हाइड्रोजन आबंध होने के कारण ये दो, ये क्या है नॉर्मल ऑक्सी जो और नॉर्मल आपका ऑक्टेन है उससे ये आपका बॉन्ड बनाएगा, ठीक है, तो इससे ज़्यादा हो जाएगा। अब साइक्लोहेक्सेन क्या करेगा, बहुत ज़्यादा बनाएगा, ठीक है, दोनों क्या हो जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका ये इसका आंसर देना है, ठीक है।
अब इसके बाद अब आते हैं हम लोग, तो ये आपका विलेयता का क्रम हो गया। सबसे ज़्यादा विलेयता किसकी हो जाएगी, साइक्लोहेक्सेन की, किसमें, नॉर्मल ऑक्टेन में। ये फिर उसके बाद C S three C N की, उसके बाद C S three O H की, उसके बाद किसकी हो जाएगी, के सी एल की, ठीक है। सबसे ज़्यादा कम किसकी होगी, के सी एल की, ठीक है, क्योंकि ये आयनिक कंपाउंड है, ठीक है। इसके बाद देखो 25 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पहचानिए कि निम्नलिखित यौगिकों में से कौन से जल में अत्यधिक विलेय, आंशिक रूप से विलेय तथा अविलेय हैं, ठीक है। तो देखो जो फिनॉल होगा, जो फिनॉल होगा वो आपका आंशिक विलेय होगा। क्यों? क्योंकि फिनॉल में जो आपका ध्रुवी O H, O H bond पाया जाता है, ठीक है, ध्रुवी, ठीक है। तो ये आपका जो होगा आंशिक विलेय होगा, क्योंकि इसमें ध्रुवी ओ एच बॉन्ड पाया जाता है। उसके बाद टालुइन, अब ये क्या होगा, अविलेय होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये टालुइन क्या होता है, ये अध्रुवी यौगिक होता है, ठीक है। इसके बाद आपका नेक्स्ट है आपका फॉर्मिक अम्ल, ठीक है। जो आपका फॉर्मिक अम्ल होगा वो क्या करेगा, वो अत्यधिक विलेय होगा। क्यों होगा? जो फॉर्मिक अम्ल होते हैं अत्यधिक विलेय क्यों होते हैं? क्योंकि इसमें क्या होता है, हाइड्रोजन आबंध पाया जाता है। उसके बाद एथिलीन ग्लाइकोल क्या है, एथिलीन ग्लाइकोल भी अत्यधिक विलेय होगा। क्यों? क्योंकि इसमें हाइड्रोजन आबंध पाया जाता है, ठीक है। इसके बाद क्लोरोफॉर्म, ये आपका अविलेय होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये क्लोरोफॉर्म क्या होता है, अध्रुवी होता है, ठीक है। उसके बाद पेंटेनॉल, पेंटेनॉल हो, अल्प विलेय होगा, क्योंकि पेंटेनॉल क्या करता है, ये आपका पेंटेनॉल जो होगा अल्प विलेय होगा, क्योंकि इसमें OH हाइड्रोजन आबंध यौगिक को बनने से रोकते हैं, ठीक है। तो ये आपका ये हो गया 25 नंबर क्वेश्चन, 25 हो गया, ठीक है। उसके बाद देखो 26 नंबर का, 26 नंबर क्वेश्चन देखो आप इसमें, इसमें क्या बोल रहा है बच्चों, 26 का नंबर जो है आपका उसमें बोल रहा है, देखो 26 नंबर का देखिए सब लोग, ठीक है। 25 में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। उसके बाद 26 का देखो, 26 में देखो बच्चों क्या कह रहा है, यदि किसी झील के जल का घनत्व 1.25 ग्राम पर एमएल है, ठीक है, क्या बोल रहा है बच्चों, यदि किसी झील के जल का घनत्व 1.25 ग्राम पर एमएल है, ठीक है, कितना दे रहा है ये जल का घनत्व दिया है, ठीक है। उसके बाद उसमें कह रहा है कि बानवे ग्राम सोडियम प्लस आयन प्रति किलो जल में उपस्थित है, ठीक है, कितना आयन है, बानवे ग्राम। इसके बाद तो झील में सोडियम प्लस आयन की मोललता ज्ञात करना है, ठीक है। देखो कैसे करोगे, सबसे पहले क्या दिया है हमें, सोडियम आयनों की मोललता ज्ञात करना है, ठीक है। तो कैसे करोगे, आयनों के मोलों की संख्या डिवाइड बाई जल का केजी में द्रव्यमान, ठीक है। अब ये बताओ बच्चों, आयनों की मोलों की संख्या कैसे निकालोगे, उसकी मात्रा दी है कितनी दी है, बानवे ग्राम, ठीक है। और उसका जो आपका मोलर द्रव्यमान कितना सोडियम का, तेईस, ठीक है। अब ये बानवे डिवाइड बाई ट्वेंटी थ्री, जब इसको सॉल्व करोगे और हमारा जल का केजी में द्रव्यमान कितना दिया है, वन केजी, ठीक है। तो ये कितना हो गया आपका चार, तेईस चौको बानवे, ठीक है। तो यहाँ से अगर चार मोल पर केजी, तो ये आपको समझ में आ गया कि सोडियम आयनों की मोललता कितनी हो जाएगी, चार, ठीक है।
सिंपल था। इसके बाद देखो बच्चों सत्ताईसवां नंबर क्वेश्चन है, यदि क्यूप्रस सल्फाइड का विलेयता गुणनफल कितना है, छः गुणे दस की पावर माइनस सोलह हो तो, ठीक है, कितना है। अब देखो विलेयता गुणनफल दिया है तो जलीय विलयन में उसकी अधिकतम मोलर, मोलरता ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है, मोलरता, ठीक है। तो ये बताओ क्यूप्रस सल्फाइड की वियोजन की रासायनिक समीकरण कैसी होती है। क्यूप्रस सल्फाइड सॉलिड फॉर्म में होता है, जब इसमें वाटर से प्रवाहित करते हैं तो क्या होता है, साम्य अवस्था में क्यूप्रिक, क्यूप्रिक आयन होता है जो आपका प्लस टू और आपका minus two, sulphur minus two में, ठीक है, डिवाइड हो जाते हैं। अब ये एक, एक ये क्या लिखा है, एक्वस, मतलब जल में, ठीक है, जल मिलाया जा रहा है। अब यहाँ पे देखो अगर मोलर सांद्रता इनकी क्रमशः एस हो जाए, एस हो जाए, एस हो जाए सबकी, ठीक है, मोलर सांद्रता एस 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 हो जाए, ठीक है। तो ये बताओ विलेयता गुणनफल जो होगा वो क्या हो जाएगा, के एस पी, के एस पी हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा बताओ, के एस पी क्या हो जाएगा, ये कॉप जो आपके आयन में टूटा है ना, तो आयन क्या हो जाएंगे, C U plus two into S minus two. ये आपका विलेयता गुणनफल क्या होगा बच्चों, जो आपका प्रोडक्ट बन रहे हैं, ठीक है, प्रोडक्ट क्या बन रहे हैं आपके, जो अपवाह ये बन रहे हैं आपके प्रोडक्ट, ठीक है। तो ये बताओ जो अभिकारक बन रहे हैं आपके वो क्या क्या है, ये दो, ठीक है। अब ये बताओ सी यू प्लस टू और एस माइनस टू, ठीक है। अब ये बताओ यहाँ पे विलेयता गुणनफल कितना दिया है, सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस सिक्सटीन, ये अपन को गिवन है, ठीक है। अब जब गिवन है और हमें क्या ज्ञात करना है, इसकी मोलर सांद्रता ज्ञात करना है, तो कैसे ज्ञात करोगे, देखो विलेयता गुणनफल कितना दिया है, इतना। जब विलेयता गुणनफल दिया हो और आपको पूछ दे मोलर सांद्रता, तो क्या कैसे ज्ञात करोगे, तो इस प्रकार से। विलेयता गुणनफल का क्या होता है, पहले जो आपको दिया होगा वो क्यूप्रस सल्फाइड, ठीक है, उसको किसमें कन्वर्ट कर लोगे, दो आयनों में, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, विलेयता गुणनफल क्या होता है, जो आपका अभिकारक होते हैं ना, उनको आपको उनके दोनों को मल्टीप्लाई आपको यहाँ लिखना पड़, ठीक है। उसकी मोलर सांद्रता हम मान लेते हैं एस, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, विलेयता गुणनफल दिया है इतना एस, इसकी मोलर, मोलर सांद्रता कितनी है एस, इसकी कितनी एस, तो एस इंटू एस कितना हो जाएगा, एस स्क्वायर। अब एस स्क्वायर किसके बराबर हो गया, जो विलेयता गुणनफल दिया है। अब एस स्क्वायर जो हो जाएगा सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस सोलह। अब एस क्या हो जाएगा, under root six into ten की पावर माइनस सोलह। इसके बाद क्या हो जाएगा, जब इसको सोल्व करोगे तो ten two point four five into ten की power minus eight mole per litre, ये आपकी आ जाएगी मोलरता। यही आपको याद करना था, मोलर सांद्रता, ठीक है। तो यहाँ पे हम, हमें किसकी मोलर सांद्रता याद करनी है, सी यू एस की, ठीक है। तो यहाँ तक कोई दिक्कत, ठीक है। इसके बाद देखिए बच्चों हम आते हैं ट्वेंटी एट नंबर में। ट्वेंटी एट नंबर में क्या कह रहा है देखो, जब 6.5 ग्राम एस्पिरिन, एस्पिरिन को C nine H eight O four को 450 ग्राम एसिटोनाइट्राइल में, ठीक है, क्या कह रहा है बच्चों देखो, 6.5 ग्राम को जब एस्पिरिन को किसमें और कितना 450 ग्राम एसीटोनाइट्राइल में घोलते हैं, ठीक है। इसके बाद जो एस्पिरिन का एसीटोनाइट्राइल में भार प्रतिशत ज्ञात कीजिए, ठीक है। मतलब एस्पिरिन का एसीटोनाइट्राइल में भार प्रतिशत ज्ञात करना है किसका, एस्पिरिन का, ठीक है। ध्यान देना किसका पूछ रहा है, एस्पिरिन का, ठीक है। तो कैसे याद कर ज्ञात करोगे, देखो विलयन का द्रव्यमान कितना हो जाएगा टोटल, ठीक है। उसके बाद इन दोनों का टोटल क्या होगा, विलयन बनेगा, ठीक है। उसके बाद द्रव्यमान प्रतिशत ज्ञात करना है तो कैसे करोगे, किसका, एस्पिरिन का। तो एस्पिरिन का हम सबसे पहले लिख देंगे, ठीक है, द्रव्यमान। तो जो द्रव्यमान प्रतिशत क्या हो जाएगा, एस्पिरिन का द्रव्यमान प्रतिशत हो जाएगा एस्पिरिन के, एस्पिरिन का द्रव्यमान डिवाइड बाई विलयन का द्रव्यमान। तो एस्पिरिन कितना है 6.5 और विलयन कितना है इतना, इंटू हंड्रेड कर दोगे और one point four two percent ही आ जाएगा, ठीक है। किसका, एस्पिरिन का। यहाँ पे एस्पिरिन लिख दो, एस्पिरिन का द्रव्यमान कितना आ जाएगा यहाँ पे, एस्पिरिन, ठीक है। ये समझ में आ गया, कुछ नहीं है फॉर्मूला वो ऐसा, ठीक है। इसके बाद देखो ट्वेंटी नाइन नंबर का, ट्वेंटी नाइन नंबर कह रहा है बच्चों कि इसमें नैलोफोन है, ठीक है, C nineteen H twenty one N O three. देखो ये है नैलोफोन, ठीक है, इसमें दिया है नाइलोफोन, नैनोफोन नैलोफीन है शायद, हाँ नैनोफीन है, ठीक है। नैनोफीन इसका फॉर्मूला होता है C nineteen H twenty one N O three, ये होता है, ठीक है। ये आपका दिया है जो कि मॉर्फिन जैसी होती है, ठीक है, का उपयोग इतना उपयोगिताओं को छोड़ने से उत्पन्न लक्षणों को दूर करने के लिए किया जाता है। साम्य अवस्था सामान्यतया जो नैलीफीन होती है उसकी 1.5 mg खुराक दी जाती है। उपयुक्त खुराक के लिए 1.5 टेन की पावर माइनस थ्री मोलल जलीय विलयन का कितना द्रव्यमान आवश्यक होगा, ठीक है। क्वेश्चन देखो बच्चों क्या कह रहा है कि आपका जो आपका नैलीफीन है, ठीक है, ये नैली नैलीफीन है C nineteen H twenty one N O three, जो नैलीफीन है इसका जो इसको क्या है, ये एक, एक प्रकार की दवा है, ठीक है, ये आपकी दवा है, ठीक है। इसको किसमें जैसी होती है, किसकी जैसी होती है, मॉर्फिन की जैसी, ठीक है। इसमें कह रहा है कि इसका उपयोग स्वापक उपभोक्ताओं द्वारा स्वापक छोड़ने उत्पन्न से उत्पन्न लक्षणों को दूर करने में किया जाता है, ठीक है। सामान्यतया नैलीफिन की 1.5 mg खुराक दी जाती है, ठीक है। तो इसका मतलब कितना है, जो विलय होगा आपका, मतलब देखो ये जो नैलीफिन है ये किसमें मिलाया जा रहा है, ठीक है, इसको मिलाया जा रहा है, ठीक है। तो ये बताओ नैलीफिन जो आपका है उसकी विलय का द्रव्यमान कितना दिया है, 1.5 mg, तो इसका मतलब 1.5 मिलीग्राम, तो मिली को हमने चेंज कर लिया टेन की पावर माइनस थ्री ग्राम, ठीक है। अब ये बताओ जब विलय का द्रव्यमान गिवन है और मोललता कितनी गिवन है, 1.5 टेन की पावर माइनस थ्री मोल पर के जी, ये गिवन है, ठीक है। अब ये बताओ इसमें ज्ञात क्या करना है, इसमें ज्ञात करना है विलयन का द्र, कितना द्रव्यमान आवश्यक होगा, ठीक है। तो विलयन का द्रव्यमान ज्ञात करना है, तो इसका मतलब यहाँ पे देखो किसका विलयन का, देखो यहाँ पे किसका विलयन का ज्ञात करना है, देखो खुराक के लिए इतना जलीय विलयन का कितना द्रव्यमान आवश्यक होगा, ठीक है। तो विलायक का द्रव्यमान हमें ज्ञात करना होगा, ठीक है, तभी विलयन का आप आएगा। तो ये बताओ बच्चों यहाँ पे विलेय के मोलों की संख्या कितनी है, मात्रा, विलेय की मात्रा डिवाइड बाई विलेय का मोलर द्रव्यमान, और विलेय क्या है नेलिफिन, इसके इसका जब मोलर द्रव्यमान निकालोगे तीन सौ ग्यारह आएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखो मोलों की विलेय की मोलों की संख्या हो जाएगी, विलेय की मात्रा कितनी है इतनी 1.5, और इतना मोलर द्रव्यमान ये से डिवाइड करोगे सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद मोललता ज्ञात करोगे, मोललता क्या हो जाएगी, मोलों की संख्या डिवाइड बाई विलायक का केजी में द्रव्यमान, ठीक है। अब विलायक का द्रव्यमान निकाल लो यहाँ से, अब विलायक का द्रव्यमान कितने कैसे निकालोगे, मोलों की संख्या डिवाइड बाई मोललता, ठीक है। अब विलेय के जब मोलों की संख्या आ जाएगी और मोललता आ जाएगी, द्रव विलायक द्रव्यमान आ गया, ये यहाँ से 3.2 ग्राम आ गया, ठीक है, 29 हो गया, ठीक है। उसके बाद 30 नंबर देखो, बेंजोइक अम्ल का मेथनॉल में 0.15 एम मोलर विलयन बनाने के लिए आवश्यक मात्रा की गणना करना है, ठीक है। तो ये देखो इसमें कह रहा है कि बेंजोइक अम्ल का मेथनॉल में विलयन, ठीक है। तो ये बताओ यहाँ पे जो आप बेंजोइक अम्ल होगा, ठीक है, मेथनॉल में विलयन बना रहा है, ठीक है। तो ये बताओ यहाँ पे कितना मोलरता दी है कितनी, point one five mole per litre, और विलयन का आयतन कितना हो जाएगा दो सौ पचास एम एल, ठीक है। इसके बाद ये बताओ जो आपको विलेय होगा, विलेय का मोलर द्रव्यमान क्या हो जाएगा, जो आपका बेंजोइक अम्ल है उसका जो आपका मोलर द्रव्यमान होगा वो एक सौ बाईस ग्राम पर मोल, ठीक है। इसके बाद मोलरता क्या होती है, विलेय के मोल डिवाइड बाई विलयन का आयतन, यहाँ पे विलेय के मोल क्या हो जाएगी, विलेय की मात्रा डिवाइड बाई विलेय के विलेय की मात्रा डिवाइड बाई मोलर द्रव्यमान कितना एक सौ बाईस, और मात्रा हमें निकालनी है विलेय की मात्रा इंटू आयतन कितना है जीरो दशमलव दो पाँच लीटर में, ठीक है, ये एम एल में था। अब यहाँ पे ये देखो जब इसको सॉल्व करो डब्लू कितना आएगा four point five seven five gram, ये आपका हो गया जो पूछ रहा था बेंजोइक अम्ल की आवश्यक मात्रा कितनी हो जाएगी four point five seven five gram, ठीक है। इसके बाद थर्टी वन एसिटिक अम्ल, ट्राइक्लोरो एसिटिक अम्ल, ट्राईफ्लोरो एसिटिक अम्ल की समान मात्रा से जल के हिमांक में अवनमन उसके उपरोक्त दिए गए क्रम में बढ़ता है, संक्षेप में समझाइए। देखो इसमें क्या होता है कि जो आपके विलेय के घोलने पर, जो विलेय के घोलने पर जो हिमांक का अवनमन होता है वो क्या होता है आपका जलीय विलयन इसके कणों के आयनों की संख्या अथवा वियोजन की दर जो आपकी अल्फा के समानुपाती होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जब ये ये बताओ यहाँ पे C S three C W H, C C L three C W H, C F three C W H. अब ये बताओ मुझे ये आपका क्या है, आपका अम्लीय इसका जो नेचर है, अम्लीय प्रकृति है जो इसकी, उसका ये आपका बढ़ता हुआ क्रम है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हो तो यहाँ पे देखो तीनों अम्ल की जो अम्लीयता है वो कैसे बढ़ रही है, देखो ये ये अम्लीयता है इसकी, सबसे ज़्यादा अम्ली कौन होगा, ये वाला, इसके बाद ये वाला, इसके बाद ये वाला। अब देखो क्यों होगा, यहाँ पे क्या है, F fluorine, C F three F, fluorine सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक है, ठीक है, तो विद्युत ऋणात्मक है इसकी सबसे ज़्यादा फ्लोरीन, ठीक है, सबसे ज़्यादा फ्लोरीन, फिर क्लोरीन, फिर हाइड्रोजन, तो क्लोरीन सबसे पहले, क्लोरीन, फ्लोरीन, क्लोरीन, हाइड्रोजन, ठीक है, तो वही क्रम है। यहाँ विद्युत ऋणात्मकता किसकी ज़्यादा है, सी एफ थ्री की, उसके बाद सी सी एल थ्री की, उसके बाद सी एस थ्री की, ठीक है। तो यहाँ पे आपके ये तीनों ऑर्डर इस प्रकार से होंगे, ठीक है। सबसे पहले किसका आएगा, सी एफ थ्री, उसके बाद सी सी एल थ्री, उसके बाद सी एस थ्री, ठीक है, ये आपका ऑर्डर हो गया, ठीक है, अम्लीयता का। थर्टी टू नंबर का सवाल देखो, इसमें कह रहा है कि विलेय का द्रव्यमान आपका दिया है कितना, दस ग्राम, और विलेय का मोलर द्रव्यमान कितना है, इतना, ठीक है। अब ये बताओ यहाँ पे जो आपका विलेय है वो वो क्या है, C S three, C S two, C S, C L, C double O H, ये, ठीक है, ये आपका विलेय है। तो ये क्वेश्चन में कह रहा है कि जो आपका विलेय है उसका हमें दिया है द्रव्यमान दस ग्राम, ठीक है। वो क्या कह रहा है, विलयन की मोलर सांद्रता, ठीक है। अब इसमें विलयन की मोलर सांद्रता कैसे निकालोगे, विलेय का मोल, विलेय के मोल क्या होगा, विलेय की मात्रा, विलेय की मात्रा कितनी है, दस, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे विलेय का मोलर द्रव्यमान कितना है, ये है, ठीक है, और डिवाइड बाई क्या कर दोगे, ये आपका हो जाएगा विलायक का, है ना, यहाँ पे क्या है, विलयन की मोलर सांद्रता क्या हो जाएगी, यहाँ पे विलायक का द्रव्यमान के जी, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा यहाँ से जीरो दशमलव थ्री टू सिक्स एम, ठीक है, ये आपकी हो गई मोललता। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे आप कि जो आपका ये C S three, C S two, C S, C L, C double O H है ना, ये क्या करेगा, ये वियोजन की जो वियोजन समीकरण बनाएगा, ठीक है। वियोजन समीकरण क्या होता है, ये दो आयनों में डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, किसमें किसमें, एक तो ये इतना पूरा हो जाएगा ये, ठीक है, ये वाला, इसके बाद जो बचेगा वो क्या हो जाएगा, हाइड्रोनियम आयन एच प्लस। अब ये बताओ, जब यहाँ पे स्टार्टिंग में, ठीक है, जब यहाँ पे स्टार्टिंग होती है, स्टार्टिंग में आपका जो इसकी सांद्रता होती है सी, ठीक है, और यहाँ पे क्या होती है रिएक्शन जीरो जीरो, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जब क्या होती है साम्यावस्था, जब साम्यावस्था मतलब रिएक्शन हो जाती है, तो ये क्या हो जाते हैं, देखो किसमें ब्रेक हो जाते हैं, सी वन माइनस अल्फा, ये सी अल्फा सी अल्फा, ठीक है। तो ये बताओ मुझे बच्चों, यहाँ पे हम के ए निकालेंगे तो के ए हो जाएगा आपका, जैसे विलेयता गुणनफल होता है उसी प्रकार से के ए होता है। के ए क्या हो जाएगा, C alpha into C alpha, C alpha into C alpha divide by ये सी वन माइनस अल्फा, ये हो गया। इसके बाद यहाँ पे हमने क्या करा, जो तनु विलयन हमारा क्या विलयन क्या है, तनु, तो तनु होने के कारण क्या होगा, नीचे जो होगा वन से ये अल्फा क्या हो जाएगा, बहुत ही छोटा, तो ये क्या हो जाएगा, वन माइनस अल्फा कितना हो जाएगा, वन, ठीक है। इसलिए इसको हमने यहाँ पे वन हो जाएगा, तो ये कितना सी से सी कट गया और अल्फा यहाँ पे स्क्वायर हो जाएगा, सी अल्फा स्क्वायर बचेगा, ठीक है। अब ये बताओ अल्फा स्क्वायर जब निकालोगे तो K A divide by C, तो अल्फा क्या हो जाएगा, under root K A divide by C, ठीक है। तो ये बताओ बच्चों यहाँ पे कि हमारे पास के ए की वैल्यू कितनी दी है, 1.4 point फोर इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, ठीक है। इसके बाद सी कितना दिया है, हमारी सांद्रता जीरो दशमलव थ्री टू सिक्स ये दिया है। अब जब इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ से अल्फा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो दशमलव जीरो सिक्स फाइव, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत? अब इसके बाद देखो C S three C H two C H C L C double O H, इसकी हमने वियोजन की समीकरण फिर से लिख ली, ठीक है। अब ये वियोजन की समीकरण लिखेंगे तो ये किस में डिवाइड हो जाएगा, दो आयनों में, एक माइनस एक प्लस, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे स्टार्टिंग में इसका जो मोल थे, स्टार्टिंग में इसके मोल कितने थे, वन, और यहाँ पे क्या थे, जीरो जीरो, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे वन माइनस अल्फा हो गया, यहाँ पे अल्फा हो जाएगा, यहाँ पे अल्फा हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पहले सी था, अब यहाँ पे क्या हो गया, वन, ठीक है। तो यहाँ पे आपका one minus alpha alpha alpha, ठीक है। ये हाइड्रोजन हाइड्रोनियम आयन अल्फा है, ये भी अल्फा है, ये हो जाएगा वन माइनस अल्फा, ठीक है। यहाँ पे देख लो सी यहाँ पे है, यहाँ पे सी नहीं है, बस बस ये डिफरेंस है। यहाँ पे सी वन हो जाएगा, ठीक है, यहाँ सी वन हो जाएगा, ठीक है। अब ये बताओ वांट हॉफ गुणक आई क्या होता है, वियोजन के पश्चात मोलों की संख्या, ठीक है, और वियोजन के पहले मोलों की संख्या, ठीक है। अब ये वियोजन से पहले है, वियोजन से पहले क्या है, मोल की संख्या one plus zero plus zero, ये मोल है। तो यहाँ पे वियोजन से पहले क्या है, वन प्लस जीरो जीरो, ठीक है। और वियोजन के बाद क्या बनेंगे, one minus alpha plus alpha plus alpha, तो अल्फा अल्फा कैंसिल, तो वन प्लस अल्फा बचेगा, ठीक है। और नीचे क्या बचेगा, वन, ठीक है, नीचे वन बचेगा, तो ये टोटल हो जाएगा वन प्लस अल्फा। तो ये किसकी, जो आपका वन टॉप गुणक आया आई, आई क्या हो जाएगा वन प्लस, यहाँ पे अल्फा की वैल्यू कितनी है, जीरो दशमलव zero six five, zero six five, ठीक है। इसके बाद वो इसको जोड़ दो तो one point zero six five ये आएगा, ठीक है। यहाँ से आ गया आई, ये आई आ गया। अब हमें निकालना क्या था, हिमांक का अवनमन डेल्टा टी एफ। तो हिमांक का अवनमन क्या हो जाएगा, हिमांक का अवनमन क्या हो जाएगा बच्चों, delta T F I K F into मोललता। अब मोललता कितनी निकाली थी हमने, जीरो दशमलव थ्री टू सिक्स ये है, और यहाँ पे आपका के एफ दिया है वन पॉइंट एट सिक्स और आपका आई कितना है ये वाला। तो जब जब इनको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, जीरो दशमलव सिक्स फाइव कैल्विन। यही आपको निकालना था, हिमांक का अवनमन की गणना करनी थी, ठीक है। तो ये आपका हो गया थर्टी टू नंबर का। इस थर्टी थ्री में क्या कह रहा है देखो, पढ़ो, कह रहा है C S three C F C double H के उन्नीस दशमलव पाँच ग्राम को पाँच सौ ग्राम एच टू ओ में घोलने पर जल के हिमांक में वन डिग्री सेल्सियस का अवनमन देखा गया, ठीक है। इसके बाद फ्लोरो फ्लोरो एसिटिक अम्ल का वन टॉप गुणक वियोजन स्थिरांक ज्ञात करो, ठीक है। तो देखो कैसे क्या है, इसमें कह रहा है वो अम्ल के वन टॉप गुणक, ठीक है। इसका वन टॉप गुणक कैसे निकालोगे, delta T F I K F M, ठीक है। मतलब डेल्टा टी एफ होगा, आई आपका हो जाएगा into K F into M molal मोललता, ठीक है। यहाँ आई जब निकालोगे तो आई क्या हो जाएगा, delta T F upon M K F, समीकरण नंबर इसको एक दे दिया, ठीक है। इसके बाद मो, मोललता क्या होती है कि विलेय के मोल, मतलब विलेय के मोल, तो विलेय के मोल क्या हो जाते हैं, मात्रा बटे मोलर द्रव्यमान डिवाइड बाई विलायक का द्रव्यमान, ठीक है, इक्वल टू क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव मोल पर के जी, ठीक है। तो यहाँ पे ये जब इसकी वैल्यू पुट करोगे विलेय का, सब गिवन है, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा पॉइंट फाइव मोल पर के जी, ठीक है। इसके बाद यहाँ से देखो जब आपका मोललता आ गई तो क्या आई हो जाएगा आपका, यहाँ से देखो डेल्टा टी एफ कितना दिया है वन, ठीक है, क्वेश्चन में गिवन है, डेल्टा टी एफ कितना है वन। उसके बाद एम बी एम, ये एम कितना दिया है, एम आपका दिया होगा, जो आपका यहाँ पे आपका आई क्या हो जाएगा delta T F M K F, तो डेल्टा टी एफ कितना है वन, और आपका के एफ कितना दिया वन पॉइंट एट सिक्स क्वेश्चन में गिवन है, और एम कितना निकाला हमने पॉइंट फाइव, तो पॉइंट फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, एम की वैल्यू इसमें पुट कर दी, ठीक है। तो आई यहाँ से कितना आ गया one point zero seven five three, ये आ गया, ठीक है, आई। अब यहाँ से हमें क्या निकालना है, अम्ल के वियोजन की दर, ठीक है। कैसे निकालोगे देखो, यहाँ पे पहले हमने अम्ल लिख लिया, ठीक है, जो हमें दिए गिवन है उसको हमने उसकी साम्य अवस्था वाली रिएक्शन वियोजन की मात्रा वियोजन समीकरण लिख दी, ठीक है। अब वियोजन समीकरण जब लिखोगे तो यहाँ पे देख रहे हो तुम, वियोजन का जब समीकरण लिखते हैं तो देखो देख रहे हो कि हमेशा किसमें टूटता है, आयनों में, प्लस और माइनस। इसके बाद ये बताओ जब यहाँ पे आपका वियोजन स्टार्ट हो रहा होगा, मतलब प्रथम चरण होगा, स्टार्टिंग है, तो इसका जब सी जीरो जीरो, ठीक है, उसके बाद आपका जो वियोजन साम्य अवस्था के बाद क्या होगा, साम्य अवस्था में रिएक्शन हो जाती है, तो फिर क्या हो जाएगा C one minus alpha C alpha C alpha, ठीक है। इसके बाद कुल सांद्रता कितनी हो जाएगी, इनको जोड़ दो, सी वन प्लस अल्फा ये हो जाएगा, ठीक है। जब इनको जोड़ोगे तो यहाँ पे आएगा सी वन प्लस अल्फा, ठीक है। इसके बाद ये बताओ आई यहाँ पे क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा मतलब विलय के जो आपके वियोजन के बाद वाले, तो वियोजन के बाद कौन से सांद्रता, ये वाली, ये जोड़ दिए टोटल ये है। उसके बाद वियोजन से पहले सी प्लस जीरो जीरो, तो सी आएगा। यहाँ पे आई कितना आ गया, वन प्लस अल्फ़ा, और यहाँ से अल्फ़ा कितना आ जाएगा, आई माइनस वन, और आई कितना है one point zero seven five three, तो यहाँ से आपका क्या आ जाएगा अल्फ़ा। तो अल्फ़ा वियोजन की दर आ गई कितनी, जीरो दशमलव जीरो सेवन फाइव थ्री। इसको बोलते हैं वियोजन की दर। यहाँ पे लिखना है, लिख लो वियोजन की दर अल्फ़ा, ये आई। अब क्या निकालना है, अब वियोजन स्थिरांक, वियोजन स्थिरांक कैसे निकालना है देखो। अब ये बताओ यहाँ पे सी ये क्या है, सांद्रता, मोल मतलब मोललता, ये हमने जो निकाली थी ये वाली, ठीक है, कितनी पॉइंट फाइव एम। उसके बाद जो आपका वियोजन स्थिरांक होता है के, इस समीकरण से देखो C S two F minus दोनों आयन यहाँ ये वाले हो जाएंगे, ठीक है। इसके बाद डिवाइड बाई ये वाला, ठीक है। अब ये बताओ यहाँ पे कितना है सी अल्फा, यहाँ भी C alpha, C alpha C alpha divide by C one minus alpha, यही होगा, ये हो गया। अब जब इसको सॉल्व करो C alpha square one minus alpha, ये आ गया के ए वियोजन स्थिरांक। अब वियोजन स्थिरांक आप निकालोगे के ए, तो यहाँ पे देखो सी कितना है पॉइंट फाइव, अल्फा कितना है जीरो दशमलव जीरो सेवन फाइव थ्री स्क्वायर, और वन माइनस अल्फा, अल्फा कितना है ये, ठीक है। अब ये पूरा जब इसको कैलकुलेट करो थ्री दशमलव तीन दशमलव जीरो सात गुणे दस की पावर माइनस तीन, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। वियोजन स्थिरांक ये पूछ रहा है, ठीक है। उसके बाद थर्टी फोर नंबर देखिए, कह रहा टू नाइन्टी थ्री के केल्विन पर जल का वाष्प दाब कितना है, seventeen point five three five M M H G, ठीक है। जल किसका, जल का वाष्प दाब, ठीक है, विलायक का। इसके बाद यदि 25 ग्राम ग्लूकोज को 450 ग्राम जल में घोलें तो दो सौ तिरानवे के जल का वाष्प दाब परिकलित कीजिए, ठीक है। देखो कैसे करेंगे इसको, ठीक है, वो समझो। सबसे पहले वो देखो क्या कह रहा है कि 25 ग्राम आपका क्या दिया है, किसकी, ग्लूकोज का, ठीक है। तो ग्लूकोज के लिए मात्रा कितनी हो गई, द्रव्यमान 25 ग्राम, उसकी मोलर द्रव्यमान कितना होता है 180, ठीक है। और उसका जो वाष्पदाब दिया है जल का, शुद्ध शुद्ध जल का, ठीक है, कितना दिया है वाष्पदाब, पी ए नॉट, ठीक है, सत्रह दशमलव फाइव थ्री फाइव एम एम, ठीक है। अब ये बताओ जब ये आपका इतना दिया है और जल का आपका जो आपका द्रव्यमान कितना है 450 ग्राम, ठीक है, दिया है, और उसका मोलर द्रव्यमान कितना हो जाएगा 18 ग्राम पर मोल, ठीक है। और हमें क्या निकालना है, विलयन का वाष्पदाब निकालना है, ठीक है, पी एस। तो इस इसमें हमने क्या देखा, सबसे पहले हमें क्या निकालने पड़ेंगे, मोल। जब मोल निकालोगे तब जाके यहाँ से आपका वो जो आपका वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन हम यहाँ पे लगाएंगे, ठीक है। तो क्या होता है वाष्पदाब के आपेक्षिक अवनमन का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, P A naught minus P S, मतलब पी ए नॉट आपका आपका जो क्या है विलायक का, ठीक है, जो जल है, यहाँ पे पी ए नॉट क्या है ये शुद्ध, पी एस क्या है, सॉल्यूशन का, ठीक है, जो निकालना है, P A naught divide by P A naught divide equal to कितना होता है, एक्स बी मोल अंश, ठीक है, इसका बी का, विलेय का। अब ये बताओ यहाँ विलेय का जब मोल अंश निकालोगे तो विलेय के mole divide by total mole, यही होगा। अब यहाँ से पी एस जब निकालोगे, पूरा जब इनको वैल्यू पुट कर दोगे यहाँ पे, तो पी एस निकालोगे तो पी एस जो आएगा उसकी वैल्यू कितनी आएगी, seventeen point four three eight M M H G ये आएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपका पी एस निकालना था, पी एस आ गया, ठीक है, सिंपल। अगर फॉर्मूले याद होंगे तो सब बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद थर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन देखो बच्चों, थर्टी फाइव नंबर क्या कह रहा है कि इसमें थर्टी फाइव का देखो नंबर देखो पढ़ो, टू नाइन्टी एट केल्विन पर मेथेन की बेंजीन पर जो मोललता का हेनरी स्थिरांक है कितना दिया है, के एच इतना दिया है, ठीक है। इसके बाद कह रहा है कि सात सौ साठ एम एम एच जी दाब पर मेथेन की बेंजीन में विलेयता परिकलित कीजिए, ठीक है। तो P कितना दिया है, सात सौ साठ एम एम, ठीक है। उसके बाद आपका P क्या होता है, के एच इंटू एक्स, यही होता है हेनरी का। इसके बाद विलेयता क्या हो जाएगी यहाँ पे, जो एक्स मोल अंश होगा वही आप मेथेन की विलेयता होगी, ठीक है। तो एक्स क्या हो जाएगा, P divide by K H, यहाँ P कितना दिया है, एच के एच कितना दिया है, ये इसको सॉल्व करोगे ये आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से x आ गया, यही निकालना था हमको थर्टी फाइव नंबर में, ठीक है। इसके बाद थर्टी सिक्स नंबर देखो, थर्टी सिक्स नंबर क्या कह रहा है बच्चों कि देखो हंड्रेड ग्राम द्रव, ठीक है, क्या है, हंड्रेड ग्राम द्रव ए, ठीक है, एक द्रव ए है उसका द्रव्यमान कितना दिया है, हंड्रेड ग्राम, ठीक है। उसकी मोलर द्रव्यमान कितना दिया है, वन फोर्टी, ठीक है। और दस एक हज़ार द्रव, एक हज़ार ग्राम द्रव बी, द्रव बी कितना है, एक हज़ार ग्राम, ठीक है। उसका जो मोलर द्रव्यमान दिया है कितना, वन एट्टी, तो में घोला गया, मतलब द्रव ए को द्रव बी में घोला गया, ठीक है। तो ये बताओ शुद्ध द्रव बी का वाष्प दाब, शुद्ध द्रव जो बी है उसका वाष्प दाब दिया है, ठीक है। उसके बाद शुद्ध द्रव ए का वाष्प दाब तथा विलयन में उसका वाष्प दाब ज्ञात करना है, ठीक है। तो ये बताओ विलयन को कुल वाष्प दाब कितना दिया है, विलयन का कुल वाष्प दाब कितना दिया है, फोर सेवेंटी सिक्स, ठीक है। उसमें आपका विलयन का जो दिया है आपका फोर सेवेंटी सिक्स ये दिया है, ठीक है। तो इस प्रकार से इसको कैसे सॉल्व करेंगे वो देखिए। तो इसमें सारा डेटा हमने पढ़ लिया। इसके बाद देखो ये बताओ, सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, मोल किसके, ए और बी के, क्योंकि उनकी मात्रा दी है, उसकी मोल द्रव्यमान दिए हैं, तो हम उससे मोल निकाल लिए, ठीक है, दोनों के ए और बी के, जो द्रव्य ए और बी है, ठीक है, उसके हमने मोल निकाल लिए। इसके बाद हमने उसके मोल अंश निकाल लिए, क्योंकि हमें मोल दिए हैं तो मोल अंश निकाल लेंगे, एक्स ए एक्स बी, ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे, शुद्ध द्रव्य में बी का वाष्प दाब दिया है पी बी नॉट पाँच सौ, और जो विलयन का वाष्प दाब कितना दिया है चार सौ पचहत्तर, ठीक है। ये अब ये बताओ मुझे, जब इसको आप हमें दिया है क्या, देखो हमें क्या मोल अंश आ गए और वाष्प दाब दिया है, तो इसका मतलब हमें कौन सा फॉर्मूला लगाना है, आपका राउल्ट का नियम। क्या कहता है, टोटल जो आपका ये होता है प्रेशर, इसको डाल्टन का आंशिक दाब जो नियम है वो उससे क्या होता है, P A equal to P A naught X A plus P B naught X B, ये होता है, ठीक है। तो ये जब इसको सॉल्व इसको सॉल्व करोगे यहाँ से हमें देखो गिवन क्या है, पी गिवन है, ठीक है, जो आपको पी एस है इसको पी एस बोल लो, टोटल है सॉल्यूशन का। तो पी एस कितना गिवन है हमें, ठीक है, four seventy five, P A naught निकालना है, एक्स ए गिवन है, P A P B naught कितना गिवन है पाँच सौ, एक्स बी कितना दिया है ये। उसके बाद यहाँ से पी ए नॉट कैलकुलेट करोगे तो कितना आएगा two eighty point five torr, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा यहाँ से पी ए नॉट, ये आपका आ गया शुद्ध द्रव ए का वाष्प दाब, ठीक है। अब ये बताओ यहाँ से हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है विलयन ए द्रव का क्या है, वाष्प दाब, ठीक है। तो जब ए विलयन का वाष्प दाब निकालोगे तो क्या हो जाएगा, पी ए नॉट एक्स ए, ठीक है, और पी ए नॉट क्या आ गया ये, और एक्स ए कितना दिया है, एक्स ए ये दिया है, ठीक है। तो दोनों को जब यहाँ से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा थ्री ट्वेंटी टॉर, यही निकालना है आपको, ठीक है। थर्टी एट में देखो क्या कह रहा है बच्चों, कह रहा है संगठनों के संपूर्ण प्रयास में बेंजीन तथा नेफ्थलीन आदर्श विलयन बनाते हैं, ठीक है। क्या है, बेंजीन है और नेफ्थलीन है, ठीक है। बेंजीन कितना होता है सी सिक्स एच सिक्स, और नेफ्थलीन जो होता है आपका वो कितना होता है सी टेन एच एट, ठीक है। इसके अब यहाँ पे कह रहा है कि ये क्या बनाते हैं आदर्श विलयन, ठीक है, और 300 केल्विन पर शुद्ध बेंजीन नेफ्थलीन का वाष्प दाब दिया है, ठीक है। इसके बाद 80 ग्राम बेंजीन को 100 ग्राम नेफ्थलीन में मिलाया जाए, ठीक है, इसकी मात्राएं दी हैं। वाष्प अवस्था में उपस्थित बेंजीन के मोल अंश ज्ञात करना है वाष्प अवस्था में, ठीक है। देखो बच्चों वाष्प अवस्था में बेंजीन के हमें क्या निकालना है, मोल अंश निकालना है, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे, देखो सबसे पहले बेंजीन के मोल निकाल लो, बेंजीन के मोल निकाल लिए, उसके बाद नेफ्थलीन के मोल निकाल लो, दोनों के मोल निकाल लिए, ठीक है, क्योंकि दोनों की मात्राएं गिवन है और इनका मोल द्रव्यमान पता है, ठीक है, निकाल लोगे। इसके बाद ये आ गया आपकी मोल, इसके बाद मोल अंश निकाल लो, बेंजीन का मोल अंश निकाल लोगे, दोनों के मोल पता ही है, तो मोल अंश आ गया। उसके बाद क्या निकालोगे, बेंजीन का आंशिक वाष्प दाब। अब बेंजीन का आंशिक वाष्प दाब क्या हो जाएगा, बेंजीन का शुद्ध वाष्प दाब इंटू एक्स, ठीक है, मोल अंश। तो यहाँ से आपका ये, ये गिवन है, ये वाष्प दाब गिवन है, और आपका जो ये आया है यहाँ से आ जाएगा ये, जब इसको सॉल्व करोगे ट्वेंटी एट पॉइंट एट जीरो या आ गया आंशिक वाष्प दाब बेंजीन का। इसी प्रकार से नेफ्थलीन का निकाल लोगे, ठीक है। अब ये दोनों आ गए वाष्प दाब, इसके बाद कुल पी टोटल कितना हो जाएगा, बेंजीन प्लस नेफ्थलीन। अब बेंजीन प्लस नेफ्थलीन का कितना हो जाएगा, दोनों को जोड़ देंगे, twenty eight point eight zero plus thirteen point eight five, दोनों को जोड़ दिया तो कितना हो गया बयालीस दशमलव सिक्स फाइव। अब हमें निकालना है वाष्प अवस्था में, ये निकालना है वाष्प अवस्था में। अब वाष्प अवस्था में बेंजीन, अब मैंने बताया था कि वाष्प अवस्था में जो होता है वाष्प अवस्था में जो आपका दाब होता है पी वी हो जाएगा आपका, कितना हो जाएगा, कोई भी हो जाए, पी वी कितना हो जाएगा, यहाँ पे वाई बी इंटू यहाँ पे हो जाएगा पी टोटल, पी कुल, ठीक है, यही होता है। अब हमें निकालना क्या है, वाष्प अवस्था में मोल अंश, तो ये निकालना है, तो पी टोटल क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, वही किया, मोल अंश निकालोगे तो क्या हो जाएगा, इसमें से जो आपका आंशिक दाब है उसमें से पी टोटल आपका डिवाइड हो गया। इसके बाद ये बताओ हमें पी टो यहाँ पे कितना है, ये है आंशिक दाब किसका, बेंजीन का, 28.80 डिवाइड बाई टोटल कितना है, ये ये कर दिया, ठीक है। यहाँ से आपका आ जाएगा वाष्प अवस्था में बेंजीन का मोल अंश, ये आपका आ जाएगा मोल अंश, ठीक है। 39 नंबर क्वेश्चन देखिए, कह रहा है वायु अनेक गैसों की मिश्रण होती है, ठीक है, होती है। उसके बाद इतना केल्विन पर आयतन में मुख्य घटक ऑक्सीजन और नाइट्रोजन लगभग ट्वेंटी परसेंट सेवेंटी नाइन। अब देखो इसमें जो मुख्य घटक लिए गए हैं वायु के, ऑक्सीजन को लिया गया है, नाइट्रोजन को लिया गया है, ठीक है। कितने परसेंट है, ट्वेंटी परसेंट ऑक्सीजन है, नाइन्टी परसेंट आपका नाइट्रोजन है, ठीक है। इसको ये बताओ दस वायुमंडल दाब पर वायु के जल वायु के साथ साम्य में है, ठीक है, जल जो है वायु के साथ साम्य में है, कितने, दस वायुमंडल दाब पे, ठीक है, दाब कितना है, दस वायुमंडल दाब। तो ये बताइए यदि ऑक्सीजन तथा नाइट्रोजन के हेनरी स्थिरांक अलग अलग दिए हैं, ऑक्सीजन के भी दिए हैं, नाइट्रोजन के दिए हैं, ठीक है, अलग अलग दिए हैं, तो जल में इन गैसों का संगठन ज्ञात कीजिए, ठीक है। इसमें क्या ज्ञात करना है, इन जल में इन जो गैसें हैं आपकी नाइट्रोजन ऑक्सीजन, इनका संगठन ज्ञात करना है, ठीक है। तो कैसे ज्ञात करोगे, देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे O2 और N2 जो गिवन है उसका हमने क्या निकाल लिया, आंशिक दाब। हमने O2 का आंशिक दाब निकाला, जो आपका 10 वायुमंडल दाब है उसको हमने 20% निकालेंगे उसका, तो हमें ये आप कितना आएगा, two A T M, two, two atmosphere वायुमंडल दाब। तो यहाँ पे ये बताओ, तो यहाँ पे एक एटीएम, एक एट, जो एक वायुमंडल दाब में कितना होता है, 760 एम एम, ठीक है। तो यहाँ ये बताओ दो में कितना हो जाएगा, टू इंटू सात सौ साठ, ठीक है। ये तो आ गया आपका आंशिक दाब और O2 का। और आंशिक दाब नाइट्रोजन कैसे निकालोगे, ten A T M into seventy nine percent है ना, तो सेवेंटी नाइन परसेंट कितनी होगी, ये इतना दाब आ गया, ठीक है। इसके बाद जल में घुली O2 और N2 का संगठन ज्ञात करना है। अब ये बताओ जब संगठन ज्ञात करते हैं तो जो आंशिक दाब होता है वो किसके बराबर होता है कि हेनरी कांस्टेंट के एच इंटू मोल अंश। तो जो आपका संगठन होता है तो संगठन एक्स टू, एक्स ओ टू के क्या हो जाएगा, आंशिक दाब डिवाइड बाई के एच, यही होगा, ठीक है। और दोनों के क्या है, के एच अलग अलग दिए हैं, ऑक्सीजन का अलग दिया है के एच और एन टू का भी अलग अलग दिया है, ठीक है। और पी ओ टू और पी एन टू हमने निकाल लिए हैं, ठीक है। अब यहाँ से पूरा सॉल्व कर लोगे, यही आपको पूछ रहा है, X O two X N two संगठन पूछ रहा है ना, तो ये संगठन हो गया, ठीक है। इसके बाद आते हैं फोर्टी नंबर। फोर्टी नंबर बहुत ही सरल क्वेश्चन है, परासरण दाब से है।
अगर फॉर्मूला याद है तो आप बना लोगे, ठीक है। फोर्टी नंबर कह रहा है परासरण दाब इतना दिया है सत्ताईस डिग्री सेल्सियस पे पॉइंट सेवन फाइव वायुमंडल हो, ठीक है। परासरण दाब कितना है, जीरो दशमलव सेवन फाइव, देख लो, ठीक है। अब ये बताओ इसमें ज्ञात क्या करना है, टू पॉइंट फाइव लीटर जल में देखो घुले C A C L two, C A C L two घुला है किसमें, जल में, ठीक है। तो ये बताओ कि मात्रा पलित सी ए सी एल टू की मात्रा ज्ञात करना है, मतलब जो विलेय है उसकी मात्रा ज्ञात करना है। तो कैसे ज्ञात करोगे, देखो परासरण दाब का फॉर्मूला क्या होता है, सी आर टी इंटू आई, ठीक है। अब आई और सी क्या होगी, मोलर सांद्रता, तो एन वी अपॉन वी ये हो जाएगा आर टी, ठीक है। अब ये बताओ मुझे यहाँ से हमें निकालना क्या है, पहले हमें जो विलेय है सी ए सी एल टू का मोल निकाल लो, तो एन बी पता नहीं है तो एन बी निकाल लोगे यहाँ से। एन बी क्या हो जाएगा, ये आपका परासरण दाब इंटू वी, वी इधर चला गया, आई नीचे आ जाएगा, आर नीचे आ जाएगा, टी नीचे आ जाएगा, एन बी निकालना है, ठीक है। इसके बाद परासरण दाब दिया है पॉइंट सेवन फाइव, आयतन कितना दिया है टू पॉइंट फाइव लीटर, आई कितना दिया है टू पॉइंट फोर सेवन, are कितना हो जाएगा, ये कांस्टेंट होता है जीरो दशमलव जीरो एट टू वन, इसकी वैल्यू फिक्स होती है। टी कितना हो जाएगा तीन सौ केल्विन, कितना तीन सौ, क्यों, क्योंकि ट्वेंटी सेवन डिग्री सेल्सियस दिया है। देखो हमेशा टेम्परेचर को केल्विन में, टेम्परेचर दिया है ट्वेंटी सेवन डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो इसको केल्विन में चेंज करने के लिए टू सेवेंटी थ्री ऐड करोगे तो यहाँ कितना हो जाएगा तीन सौ केल्विन, ये इसलिए टेम्परेचर तीन सौ केल्विन लिखेंगे, ठीक है। हमेशा केल्विन में लिखना, ठीक है। डिग्री सेल्सियस को केल्विन में चेंज करने के लिए टू सेवेंटी थ्री से हम प्लस करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा केल्विन में आ जाता है, ठीक है। यहाँ केल्विन में लिख दिया। अब जब सॉल्व करोगे तो यहाँ से आएगा विलेय के सी ए सी एल टू विलेय है ना, उसके मोल आ गए, ये आ गए। अब उसके हमें क्या निकालना है, मात्रा। तो जब विलेय की मात्रा निकालोगे तो कैसे निकालोगे, जो विलेय के मोल इंटू मोलर मास। तो ये बताओ जीरो दशमलव जीरो थ्री जीरो एट ये आपके एन बी आ गए, ठीक है। इसके बाद एम बी कितना है एक सौ ग्यारह, ठीक है। अब ये बताओ एम बी क्या है, molar mass C A C L two का, ठीक है। सी ए सी एल टू का एम बी कितना है, ये सी ए सी एल टू का एक सौ ग्यारह, ठीक है। तो ये बताओ जब इसको मल्टीप्लाई करोगे तो कितना थ्री पॉइंट फोर टू ग्राम आएगा, ठीक है। ये आपका होगा फोर्टी नंबर का, ठीक है। इसके बाद देखो इकतालीस नंबर भी चालीस जैसा है, ठीक है। देखो कैसे करोगे, इसमें कह रहा है दो लीटर जल में 25 डिग्री सेल्सियस पर के टू एस ओ फोर के 25 मिलीग्राम को घोलने पर बनने वाले विलयन का परासरण दाब, ठीक है, क्या निकालना है, परासरण दाब, ठीक है। यह मानते हुए ज्ञात कीजिए कि के टू एस ओ फोर पूर्णतया वियोजित हो गया है, ठीक है। जब पूर्णतया वियोजित हो गया है तो इसका मतलब क्या है वो समझो अभी, ठीक है। अब ये बताओ हमें क्या दिया है, के टू एस ओ फोर विलेय है, ठीक है, उसकी मात्रा कितनी गिवन है पच्चीस मिलीग्राम। इसको जब ग्राम में चेंज करेंगे तो टेन की पावर माइनस थ्री होगा, उसको एक हज़ार से भाग दे देंगे, ठीक है, तो ये आ जाएगा। तो ये बताओ विलयन का आयतन कितना दिया है, दो लीटर, ठीक है। अब यहाँ पे जो टेम्परेचर दिया है ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस, इसको केल्विन में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, प्लस टू सेवेंटी थ्री कर देंगे, तो कितना आएगा टू नाइन्टी एट केल्विन। तो यहाँ के टू एस ओ फोर का जो आपका मोलर द्रव्यमान होगा वो कितना निकाल लोगे, 174, इससे निकाल लोगे। अब यहाँ के टू एस फोर जो होगा वो पूर्णतः क्या हो रहा है, वियोजित हो रहा है, ठीक है। तो पूर्णतः जब वियोजित होगा तो two K plus ion plus S O four minus two ion देगा, ठीक है। ये समझ में आया, वियोजन पूरा पूरा वियोजित हो रहा है, two K plus two plus one और S O four minus two, ठीक है। अब ये प्रति मोल वियोजन के पश्चात कुल उत्पन्न आयन जो होगा कितने हैं, तीन, क्यों, यहाँ पे के, के प्लस कितना है दो, यहाँ एक, तो ये, ये पूरा एक आयन होगा ना ये, तो कितना हो गया दो एक तीन आयन, ठीक है। यहाँ मतलब कितना है माइनस के दो, यहाँ प्लस का वन, तो कितने आयन टोटल आयन कितने हो गए तीन, ठीक है। तो ये यहाँ से आई कितना हो गया, जितने आयन है टोटल कितने हो गए आयन तीन, तो इसका मतलब आई कितना हो जाएगा तीन। यहाँ से परासरण दाब का फॉर्मूला होता है C R T into I, यहाँ आई सी क्या हो जाएगा N upon V R T, ठीक है, और एन क्या हो जाएगा डब्ल्यू बाई एम, ठीक है। अब ये बताओ यहाँ से क्या आप यहाँ सभी वैल्यू पुट कर देना, ठीक है। उसके बाद क्या आ जाएगा यहाँ पे परासरण दाब आ जाएगा, ठीक है। कितना आएगा 5.27, ये 5 पॉइंट है, ठीक है, ये आपका है 5.27 इंटू टेन की माइनस थ्री ए टी एम, ठीक है, वायुमंडलीय दाब। ये हो गई आपकी एक्सरसाइज पूरी, ठीक है, ये आपकी पूरी एक्सरसाइज कंप्लीट है, ठीक है बच्चों। अब इसको आप अपने नोट्स में तो बना लिए होंगे, ठीक है। इसके बाद आप क्या करो, बुक लो, ठीक है, उसको अपने से ट्राई करो, उसमें जो आपको डाउट हो फिर आप नोट्स देखें, ठीक है। तो ये आपकी इस प्रकार से चैप्टर टू आपका कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो इसको अच्छे से पढ़िए आप लोग।
तो इस प्रकार से यह वीडियो यहीं समाप्त होता है। उम्मीद है, आशा है, होप है यह वीडियो आपको बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा और कोई भी समस्या नहीं रही होगी। यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑल सेलेक्ट जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि कोई भी वीडियो अगर आता है आप बेल नोटिफिकेशन को ऑल सेलेक्ट करे रहेंगे तो कोई भी वीडियो आने पर उसका नोटिफिकेशन, उसका अपडेट आपको तुरंत के तुरंत मिल जाएगा और आपकी कोई भी क्लास मिस नहीं होगी। इस बात को ध्यान रखिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। यदि आपको वीडियो बहुत ही ज्यादा अच्छा लग जाता है तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट्स करना मत भूलिए। कमेंट्स करके ये बताइए कि आपको ये जो कोर्स मिलते हैं ये आपके लिए कितने ज्यादा यूजफुल साबित होते हैं। इसके अलावा यदि आप डायरेक्ट मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो XPclasses का खुद का ऐप उपस्थित है प्ले स्टोर में, जाइए वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं या लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो लाइव क्लासेस के लिए हमारे ऐप को डाउनलोड जरूर कीजिए, वहां पर आपको फ्री पीडीएफ सॉल्यूशन, नोट्स और डाउट क्लियरेंस कराए जाते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। तो मिनिमम प्राइस पर और मिनिमम फीस पर आप उस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत ही मिनिमम से मिनिमम आपकी फीस रहती है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो आगे बढ़ते हैं और साथ ही यदि आप हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के हैंडल को फॉलो करना चाहते हैं तो फॉलो भी कर सकते हैं, जैसे कि Facebook, Telegram, Twitter and Instagram. यहाँ पर आप हमसे पर्सनल बात भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होती है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे सभी के। एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।